Hello friends, welcome to StudyIQ. मेरा नाम अंकित तिवारी और आज हम फिर से हमारी CSAT की सीरीज़ को आगे ले जाएंगे। CSAT क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, ठीक है, जो क्वांट वाला सेक्शन है उसमें से आज एक और टॉपिक पढ़ेंगे और उसके कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले if you want to connect with me, that is my mail ID ankit dot tiwari at the rate study I Q dot com. ठीक, और इस सेशन का पीपीटी वगैरह चाहिए तो वो यहाँ से डाउनलोड हो जाएगा, Ankit underscore Tiwari underscore C S C, this is my Telegram I D. ठीक, तो ये आप नोट कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आप सबको पता है स्कीम ऑफ द एग्जामिनेशन, फिर से रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है। CSAT का पेपर कैसा आएगा? CSAT का पेपर आएगा 80 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, 2 घंटा, 200 marks, qualifying marks 66, each question carry 2.5 marks, और अगर गलत बनाओगे तो 0.83 मार्क्स चले जाएंगे। ठीक है, गुड आफ्टरनून सबको। ये तो आपका हो गया स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन। और आगे बढ़ते हैं without wasting much time. Syllabus as given by UPSC। ठीक, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पहला सेक्शन होता है सिलेबस का। दूसरा सेक्शन हो जाता है रीजनिंग, जिसमें आता है general mental ability, analytical ability, और आखिरी का जो दो टॉपिक है basic numeracy and data interpretation, this is quant. तो अभी हम कर क्या रहे हैं, अभी हम जो है क्वांट के टॉपिक्स कवर कर रहे हैं। क्वांट मीन्स ये वाले दो topic, basic numeracy and data interpretation. तो इसी को आगे बढ़ते हैं, इसी पे ये जो एक सिलेबस था क्वांट का, जो मैंने आपको हर सेशन के स्टार्टिंग में बताता हूँ कि अगर क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड अच्छे से करना है तो मिनिमम से मिनिमम ये सारे टॉपिक का एक बेसिक ज्ञान होना जरूरी है। ठीक, तो बेसिक ज्ञान का मतलब क्या हुआ, देखो क्या क्या पढ़ चुके हैं हम लोग इसमें से। ये लोग फर्स्ट टाइम ज्वाइन किए, प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिएगा। नंबर सिस्टम खत्म, एवरेज खत्म, परसेंटेज खत्म, ratio proportion finish, profit loss finish, mixture alligation finish, simple compound interest खत्म, टाइम वर्क खत्म, टाइम डिस्टेंस खत्म, problem based on boat train और स्ट्रीम फिनिश। आज क्या कर, करने आए हैं फिनिश, pipes and cisterns. ठीक, आज का टॉपिक क्या है हमारा, pipes and cistern. तो आज हम इसको फिनिश करेंगे। बहुत छोटा सा टॉपिक है, ठीक है, सवाल आते हैं हमेशा, और इसका जो क्वेश्चन बनता है वो एग्जैक्टली इसके जैसा बनता है, टाइम एंड वर्क जैसा, कोई फॉर्मूला नहीं है, एक ही यूनिटरी मेथड है जो टाइम एंड वर्क में भी सिखाया था, और उसी को अप्लाई करके क्वेश्चन सॉल्व करूंगा pipes and cistern के भी। ठीक, इसी के साथ साथ संडे को हम लोग क्या चला रहे हैं, एवरी संडे 12 से 2 पीवाईक्यू की सीरीज, ठीक। 2022 का CSAT का, CSAT 2022 का मैंने क्वांट एंड रीजनिंग के सारे क्वेश्चंस जो हैं लगभग लगभग सॉल्व कर दिए हैं, उसका सेशन भी देख लीजिएगा, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से भी काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है, ठीक। तो इसी को आगे बढ़ाया जाएगा अगले संडे 2021, 2020, 2019 रिवर्स ऑर्डर में हम लोग चलेंगे, ठीक है। तो आगे बढ़े फिर, आज स्टार्ट करना है pipes and Cistern, बहुत बड़ा टॉपिक नहीं है, छोटा सा टॉपिक है, फिनिश करते हैं इसे। हाँ ठीक है, pipes and cistern today's topic, ठीक। चलिए उसके पहले एक आपको छोटा सा इंफॉर्मेशन देना है, then we will start our session कि study I Q में we have started this S I P plus program. What is this? Success in prelims program. Aim क्या है? You know, pre आ रहा है और मार्च तक के, यू नो मार्च एंड तक आपको नॉलेज और कॉन्फिडेंस दोनों का दोनों प्रोवाइड कराएगा ये प्रोग्राम, ठीक। तो अगर आप इस साल का प्री टारगेट कर रहे हैं, ठीक है, प्रीलिम्स 2023, तो इस कोर्स को एक बार जाकर देखिएगा study I Q dot com पे, ठीक है। ये कोर्स 19 दिसंबर से स्टार्ट हो गया है, जितने लेक्चर्स मिस हुए हैं वो आपको रिकॉर्डेड फॉर्मेट में मिल जाएंगे और बाकी आप इसको लाइव सेशन ज्वाइन कर सकते हैं। कोड क्या यूज़ करना है, एटी लाइव, 6000 का आपको ये कोर्स टोटल पड़ेगा, ठीक है। 6000 का ये कोर्स आपको टोटल पड़ेगा। अगर जैसे आपका रिकॉर्डेड लेक्चर, ये लाइव लेक्चर्स फिनिश होने के बाद भी आपको रिकॉर्डेड फॉर्मेट में आपके पास रहेंगे ये कोर्स। ये इसके फीचर्स हैं, ये यही आपको मैं देखने बोला हूँ, कहाँ पे जाके, study I Q dot com पे, ठीक। कि करंट और स्टैटिक दोनों पोर्शन कवर होगा, एनसीईआरटी स्टैंडर्ड बुक दोनों कवर होंगे, ठीक है। हर क्लास के बाद टेस्ट होगा, रिवीजन बुकलेट मिलेंगे, CSAT के वर्कशॉप्स होंगे, पूरा end to end paper 1 and paper 2 ये दोनों चीज़ें आपकी कवर होगी, ठीक। तो एक बार जाके इस कोर्स को देखिएगा, स्टार्ट हो चुका है, बहुत ज़्यादा आगे नहीं बढ़ा है बट स्टार्ट हो चुका है, ठीक। कोड याद रखना एटी लाइव, और एक बार इसके फीचर्स ज़रूर चेक करना। तो इतनी इन्फॉर्मेशन थी, अब स्टार्ट करते हैं हम लोग हमारा टॉपिक, ठीक। चलो इसके एक दो क्वेश्चन हमने शायद टाइम एंड वर्क में बनाए थे, मैं उसी क्वेश्चन से स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है। इसके एक दो क्वेश्चन मैंने टाइम एंड वर्क में बनाए थे आपके लिए, बट उसको मैं भूल के मैं वहीं से स्टार्ट कर रहा हूँ इस टॉपिक को। पढ़ो इस सवाल को क्या कहता है, फिर सॉल्व करेंगे इसको। बहुत ज़्यादा थ्योरी नहीं है इसमें।
बहुत ज़्यादा थ्योरी इसमें नहीं है। एक बार इसको रीड कीजिए जल्दी से, एक बार रीड कीजिए फिर मैं सॉल्व करता हूँ उसको। पढ़ा आप लोगों ने? क्या बोल रहा है? Pipe A and B running together, ठीक है, पाइप ए और B running together can fill a cistern in six minutes. ये देखिए थोड़ा सा उसको जूम आउट करिए, कट रहा है ऊपर से स्लाइड। इसमें ऐसा क्यों आ रहा है, इसमें ऐसा क्यों आ रहा है? अच्छा ठीक है ना, ओके चलिए थैंक यू। हाँ तो ये क्वेश्चन पढ़ो, क्या बोल रहा है? Pipe A and B running together can fill a cistern in six minute. देखो सिस्टर्न का मतलब पहले समझ लेते हैं। सिस्टर्न क्या हो जा रहा है? एक आपका टैंक जैसा समथिंग, ठीक है, एक टैंक जैसा समथिंग स्ट्रक्चर है जिसमें हम पानी फिल कर रहे हैं। अब पानी फिल कैसे हो रहा है? ए और बी मिलके छह मिनट में इस टंकी को भर दे रहे हैं। B takes five minute more than A, B जो है पांच मिनट ज्यादा ले रहा है ए के कंपैरिजन में सिस्टर्न को फिल करने में। तो बताइए ए और बी इंडिविजुअली कितने टाइम में इस टंकी को, इस टैंक को फिल कर देंगे? This is the question. ये क्वेश्चन है कि अगर दोनों अलग-अलग काम करते हैं तो कितना जल्दी फिल कर देंगे टैंक को। जिन्होंने टाइम एंड वर्क पढ़ लिया है उनके लिए तो इजी क्वेश्चन है, जिन्होंने नहीं पढ़ा है उनको मैं फिर बेसिक से सॉल्व करके दिखा दूंगा। एक यूनिटरी मेथड होता है, उसी के थ्रू हम बनाते हैं। आया किसी का आंसर? हम्म, हम्म, किसी का आंसर नहीं आया? चलिए पहला सवाल है तो मैं ही सॉल्व कर देता हूँ, डोंट वरी। देखो पाइप ए और बी मिलके छह मिनट में फिल कर रहे हैं, मेरे को नहीं पता इंडिविजुअली कितना टाइम लग रहा है, तो मैं लिख देता हूं पाइप ए जो है वो एक्स मिनट में कितना काम कर रहा है, डब्ल्यू वर्क। डब्ल्यू वर्क क्या है? टैंक को फिल करना, सिस्टर्न को। तो पाइप ए जो है एक्स मिनट में डब्ल्यू वर्क कर रहा है, ठीक। अच्छा पाइप बी कितना समय लेगा, साफ साफ लिखा हुआ है देखो, B take five minute more than A, मतलब x plus five minutes W work करने में, पाइप ए और पाइप बी। तो देखिए पाइप ए जो है एक मिनट में कितना वर्क करेगा, एक मिनट में डब्ल्यू बाय एक्स, और पाइप बी कितना काम करेगा एक मिनट में, W upon X plus five. यही काम करता था मैं टाइम एंड वर्क में। चलिए नील सिंह ने आंसर दिया है बी, ठीक है। एक एक मिनट का मैंने वर्क निकाल लिया, पाइप ए का पाइप बी का। अब अगर दोनों मिलके काम करते हैं तो कितने मिनट में करेंगे, छह मिनट में। दोनों मिलके छह मिनट में काम पूरा कर लेंगे, मतलब एक मिनट का वर्क कितना होगा, अगर पाइप ए प्लस बी मिलके काम करते हैं तो एक मिनट में कितना वर्क कर लेंगे, W by X plus W upon X plus five. एक मिनट का वर्क क्या होगा, दोनों के वर्क को ऐड कर लो। फॉर्मूला आपको पता है, पांच मिनट कितना था, हाँ छह मिनट, सिक्स मिनट से अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा एक मिनट के वर्क को, W by X upon W by X plus five, ये किसके बराबर आ जाएगा, टोटल वर्क। तो देखो आंसर कितना आ रहा है, ये डब्ल्यू डब्ल्यू कैंसिल हो गया, ठीक, ये हो गया six, two x plus five upon x square plus five x is equals to one. इसको अगर आगे सॉल्व किया जाए तो सिक्स टू ज़ा twelve x plus thirty is equals to x square plus five x. कितना आ जाएगा ये, x square minus seven x minus thirty equal to zero, ठीक, मतलब कितना आ रहा है, x minus ten into x plus three, तो x is equals to ten comma minus three, minus three को मैं नेग्लेक्ट कर दूंगा, कितनी आ गई एक्स की वैल्यू, दस मिनट, बाद में नोट करना, ठीक। तो पाइप ए कितना देर में फिल करेगा, दस मिनट में, और पाइप बी अकेले काम करके कितने देर में फिल करेगा, Ten plus five fifteen minute, ठीक है, दस मिनट और पंद्रह मिनट, आंसर इज सी। ठीक है, आंसर इज सी। ये क्वेश्चन मैं सॉल्व किया था टाइम एंड वर्क में, मुझे याद है, पर शुरुआत यहीं से कर रहे हैं। कुछ नहीं करना है आपको, दोनों पाइप का एक मिनट का काम निकाल दो और फिर दोनों के काम को ऐड करके नंबर ऑफ मिनट से मल्टीप्लाई कर दो। कर लीजिए इसको नोट, इसको नोट कर लीजिए। डाउट है तो पूछ लो, मैं फिर से एक्सप्लेन कर दूंगा। ये आगे का इस टॉपिक के लिए मुझे काफ़ी मैसेजेस आए हैं कि सर क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करने में प्रॉब्लम होती है। ठीक है, डोंट वरी, मैं एक सेशन प्लान कर लूँगा, छोटा सा सेशन, जिसमें आपको ये चीज़ें बता दूंगा कि भाई how to solve quadratic equation. उसके बाद कभी समस्या नहीं आएगी, आप डायरेक्ट आंसर लिख लोगे। मैं आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करने का तरीका समझा दूंगा आने वाले सेशंस में, एक सेपरेट सेशन प्लान करेंगे क्वाड्रेटिक का। जैसे मैंने डायरेक्ट लिखा है ना, आप भी ऐसे ही डायरेक्ट लिख दोगे वैल्यू को। ठीक, तो नोट कर लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। ठीक है, लिख लिए इसको। देखिए तो ये सवाल क्या कह रहा है, ये वाला क्वेश्चन देखिए, सेम है। एक सिस्टर्न जो है वो पांच घंटे में फिल होता है, ठीक, बट छह घंटे लगते हैं जब there is a leak at its bottom. जब उसके बॉटम में अगर छेद है, ठीक है, तो वो टंकी को फिल करने में छह घंटा लग रहा है। जब वो छेद नहीं था तो पांच घंटे में फिल हो जाता था। तो आपको ये बताना है कि अगर टंकी भरी हुई है तो वो जो लीक है वो कितने घंटे में इसको खाली कर देगा, वो कितने घंटे में इसको खाली कर देगा। ठीक है, ठीक है, जिन्होंने भी लिखा है क्वाड्रेटिक में प्रॉब्लम होती है, डोंट वरी, ठीक है, आने वाले एक दो सेशन में मैं क्वाड्रेटिक ही रख के फिनिश करवा दूंगा उसको। आप डायरेक्ट आंसर लिख लोगे क्वाड्रेटिक का। इसको बनाइए पहले। नॉर्मली पांच घंटे में फिल होता था, जब उसमें लीक था तो छह घंटे में फिल होता था। तो आपको बताना है कि लीक कितने घंटे में पूरी भरी टंकी को खाली कर देगा। थर्टी, विद्युत जी ने आंसर दिया है, गुड।
क्योंकि ये दोनों क्वेश्चन मुझे याद है शायद टाइम एंड वर्क में मैंने कराया था, बट क्योंकि ये बेसिक है तो यहीं इन्हीं क्वेश्चन से शुरू करते हैं, फिर इसको ले जाएंगे एडवांस लेवल तक के। जिस लेवल पे यूपीएससी पूछती है CSAT को, उससे एक लेवल ऊपर। ठीक है, ऑप्शन सी, गुड। देखो क्या बोल रहा है, मैं सॉल्व करता हूं। ठीक है, a cistern is normally filled in five hours. पांच घंटे में जनरली ये भर जा रहा है। ठीक, भर किससे रहा होगा, या तो पाइप से भर रहा होगा या टैप से भर रहा होगा। मैं मान लेता हूं पाइप से भर रहा है। ठीक है, लेट्स एज्यूम पाइप जो है पांच घंटे में क्या कर रहा है, डब्ल्यू वर्क कर रहा है। तो ये पाइप जो है एक घंटे में कितना टंकी फिल कर रहा होगा, डब्ल्यू बाय फाइव। ये आ गई चीजें। अब देखो लीक जो है, जो छेद है उसमें टंकी में, ठीक है, लीक जो है मैं मान लेता हूं एक्स घंटे में, तुम लोग बताओगे, ठीक, लीक जो है वो एक्स आवर्स में क्या करेगा, मान लेते हैं एक्स आवर्स ले रहा है पूरा टंकी खाली करने में, तो एक्स आवर्स में वो वर्क कितना करेगा, प्लस डब्ल्यू की माइनस डब्ल्यू, लिख के बताइए जल्दी से, प्लस डब्ल्यू वर्क करेगा कि माइनस डब्ल्यू वर्क करेगा? हम्म, लीक जो है भाई, लीक से पानी भर नहीं रहा, पानी कम हो रहा है। ठीक है, तो लीक एक्स आवर्स में माइनस डब्ल्यू काम कर रहा है, तो मेरा लीक जो है एक घंटे में कितना वर्क कर रहा है, माइनस डब्ल्यू बाय एक्स, ये आ गया। ठीक, माइनस डब्ल्यू कर रहा है, गुड। तो टोटल क्या आ रहा है, ठीक है, पाइप प्लस लीक, ठीक है, ये दोनों मिलके एक घंटे में कितना वर्क कर रहे हैं, पाइप भर रहा है टंकी को डब्ल्यू बाय फाइव टाइम्स और लीक जो है डब्ल्यू बाय एक्स टाइम्स खाली कर दे रहा है। ये आ गया इनका एक घंटे का काम। टोटल कितने घंटे लग रहे हैं इनको, छह घंटे। बन गया क्वेश्चन। क्या करोगे, एक घंटे का काम डब्ल्यू बाय फाइव, फाइव है ना, हाँ, minus W by six, sorry minus W by X into six hours, कितना आ गया ये डब्ल्यू, तो डब्ल्यू डब्ल्यू कैंसिल हो जाएगा, कितना बन रहा है six by five minus six by X is equals to one. तो फिर क्या हो जाएगा, six by five minus one is equals to six by X, ये कितना आ गया one by five is equals to six by X. तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, फाइव इंटू सिक्स, थर्टी आवर्स। मतलब लीक को पूरा टंकी खाली करने में कितना समय लगेगा, थर्टी आवर्स। ठीक है, थर्टी आवर्स। हाँ बिल्कुल, माइनस क्योंकि खाली कर रहा है, नेगेटिव उल्टा वर्क करेगा तो माइनस कर दूंगा मैं, नोट कर लीजिए इसको।
इसको नोट कर लीजिए। तरीका सेम रहता है टाइम एंड वर्क जैसा। इसको नोट कर लो। माइनस डब्ल्यू काम कर रहा है, तीस घंटे लगेंगे पूरा टंकी खाली करने में। लिख लीजिए इसको, ये नोट कर लीजिएगा, ठीक है। हो गया, आगे बढ़े अगले सवाल पे। आई थिंक हमने दो क्वेश्चन कर लिए, बेसिक लेवल के क्वेश्चन हमने कर लिए। अब थोड़ा थोड़ा लेवल बढ़ाते हैं। लेवल बढ़ाना क्या होगा, इसी क्वेश्चन को थोड़ा कॉम्प्लेक्स करता जाएगा, क्योंकि तरीका तो एक ही होता है सॉल्व करने का, जो मेथड हमने सीख रखा है। तो ये था क्वेश्चन, ये इसका आंसर। इसको देखिए तो क्या कह रहा है, इसको देखिए क्या कह रहा है। हम्म, देखो क्या बोल रहा है, अगर तीन टैप तीन नल एक साथ ओपन कर दें तो टंकी दस घंटे में बढ़, भर जाएगी। एक बार क्वेश्चन समझ लीजिए फिर आप सॉल्व करना। अगर तीन टैप को तीन नल एक साथ ओपन कर दें तो दस घंटे में टंकी भर जा रही है, ठीक। जिसमें से एक टैप जो है पांच घंटे में टंकी को अकेले भर सकता है, दूसरा दस घंटे में। तो आपको बताना है थर्ड पाइप का रेट क्या होगा, तीसरे पाइप का। तीनों एक साथ काम कर रहे हैं तो दस घंटे में भर रहे हैं, पहला वाला अकेले काम कर रहा है तो पांच घंटे में, दूसरा दस घंटे में अकेले काम करने पे। तो तीसरा पाइप किस रेट पे वर्क कर रहा है ये आपको बताना है, थर्ड पाइप का। बताइए क्या होगा इसमें। ठीक है, ऑप्शन देख लो क्या हो रहा है, empty the tank, empty the tank, empty the tank, और एक है फिल द टैंक। मतलब जो तीसरा वाला टैप है वो दोनों काम कर सकता है, या तो टंकी को भर रहा होगा या तो टंकी को खाली कर रहा होगा। ये है इसमें ऑप्शन देख के हमें लग रहा है कि भाई दोनों कैटेगरी पॉसिबल है। बनाइए इसको, फिर मैं सॉल्व करता हूँ। हम्म, भूषण जी का आंसर आया है B, empty the tank in twenty hours. ठीक है, और किसी का? सबसे पहला आंसर भूषण जी ने दिया है।
आ, अंशिका जी का भी सेम ही आंसर है, ठीक है, शायद आंसर बी ही होगा, शायद आंसर बी होगा। दो जन का आया है बी। नेहल का आंसर आया है अलग, का आंसर आया है सी, ठीक। चलिए दो ऑप्शन आ गए अभी तक हमारे पास। करूं मैं सॉल्व? चलो मैं सॉल्व करता हूं एक और क्वेश्चन, देखते हैं इसको। जिनको नहीं समझ में आएगा उनको थोड़ा और कॉन्फिडेंस आएगा कि भाई कर क्या रहे हैं। तीन टैप हैं, तीनों का नाम दे देता हूं मैं ए बी सी, ठीक। तीनों मिलके काम कर रहे हैं तो दस घंटे में फिल कर रहे हैं, छोड़िए। One of the tap can fill in five hours, मतलब टैप वन जो है, ठीक है, या टैप ए, ये क्या कर रहा है, पांच घंटे में डब्ल्यू वर्क कर रहा है। तो टैप ए एक घंटे में कितना काम करेगा, डब्ल्यू बाय फाइव। ये टैप ए, पहले वाले टैप का, ठीक है, पहले वाले टैप का एक घंटे का काम आ गया डब्ल्यू बाय फाइव, ठीक। अच्छा, टैप टू, ये टैप टू नहीं है, टैप बी था ना, ए बी सी नाम रखा हूं मैं। टैप बी जो है वो कितने घंटे में फिल कर रहा है, टेन आवर्स में। कितना काम, सेम काम डब्ल्यू। तो टैप बी का एक घंटे का काम कितना आ गया, डब्ल्यू बाय टेन। ये दो चीजें मुझे मिल गई, टैप ए और टैप बी, पहला टैप और दूसरा टैप। एक घंटे में कितना काम कर रहा है, डब्ल्यू बाय फाइव और डब्ल्यू बाय टेन। अब देखो मेरे को बताना है टैप सी का, तो मेरे को नहीं पता, तो टैप सी जो है एक्स घंटे में मैं मान लेता हूं डब्ल्यू वर्क कर रहा है, तो टैप सी का एक घंटे का वर्क कितना आ गया, डब्ल्यू बाय एक्स। मेरे को नहीं पता है कि पॉजिटिव वर्क कर रहा है कि नेगेटिव वर्क कर रहा है, ठीक है। ऐसे ऐसे देख के कैसे पता चलेगा कि कौन सा वर्क कर रहा है, बट टेंशन नहीं लेना, आप पॉजिटिव वर्क मान के सॉल्व करो। आंसर अगर माइनस में आ गया तो समझ जाना नेगेटिव वर्क है, ठीक। जैसे मैंने मान लिया कि पॉजिटिव डब्ल्यू काम कर रहा होगा, तो टैप सी का एक घंटे का वर्क कितना आया, डब्ल्यू बाय एक्स। अब देखिए तीनों अगर मिल के काम करते हैं तो कितना फिल कर लेंगे एक घंटे में, W by five plus W by ten plus W by X. ये एक घंटे का काम, और टोटल कितना घंटा ले रहे हैं अगर एक साथ चल रहे हैं तो दस घंटा। किससे मल्टीप्लाई कर दोगे, टेन से।
हो गया, इक्वेशन बन गई। W कॉमन ले लो, कैंसिल हो जाएगा, क्या बचा, ten by five plus ten by ten plus ten by x is equals to one. तो ये किससे कट गया, वन से, और ये कटा टू से। Three plus ten by x is equals to one, तो ten by x is equals to one minus three equal to minus two. तो एक्स कितना आ जाएगा, एक्स की वैल्यू आ जाएगी, कितना हो जाएगा भाई, ten divided by minus two मतलब माइनस फाइव। यहाँ ध्यान दो, बाद में लिखना, ठीक, यहाँ ध्यान दीजिए। एक्स घंटा कितना आ रहा है, टैप सी कितने घंटे में काम कर रहा है, डब्ल्यू काम माइनस फाइव आवर्स में। टाइम कभी माइनस नहीं हो सकता, मतलब ये पांच घंटे में कितना काम कर रहा होगा, माइनस डब्ल्यू, मतलब ये एम्प्टी कर रहा है टैंक को in five hours. Option number C, option number C. X की वैल्यू माइनस फाइव आ गई क्योंकि एक्स क्या है, समय है, समय कभी माइनस नहीं हो सकता, ठीक, टाइम कभी माइनस नहीं हो सकता, मतलब ये पांच घंटे में माइनस डब्ल्यू वर्क कर रहा होगा। तो आपको बिल्कुल चिंता नहीं करना कि पॉजिटिव कब लूंगा माइनस कब लूंगा, अब सब प्लस माइनस प्लस मान के सॉल्व करो, आंसर आपको अपने आप बता देगा कि क्या आ रहा है। नोट कर लीजिए, समय कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता। टाइम सिर्फ कभी कभी सुने हो टाइम को नेगेटिव होते हुए? हाँ, हम्म, कभी टाइम को नेगेटिव होते हुए सुने हो? नोट कर लो इसको, ये आगे का। हम्म, कभी सुने हो टाइम को नेगेटिव होते हुए? नहीं, टाइम नेगेटिव होता है बस एक जगह। तुम लोग, तुम लोगों से कोई इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर है? हम्म, तुम लोगों में से कोई किसी ने की है इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स में इंजीनियरिंग? कोई है? नहीं है? जल्दी एक मिनट नोट कर लीजिए इसको, है कि नहीं?
चलिए ठीक है, उसमें हम लोग पढ़ते थे, टाइम नेगेटिव होता था। चलिए तो ये सवाल बन गया, क्वेश्चन इजी था। चलो इसको फिल करो तो क्या है क्वेश्चन, क्या है क्वेश्चन कि टैप एम जो है वो अकेले पूरे टंकी को आठ घंटे में भर देता है, ठीक है। आ, टैप एन जो है वो अकेले पूरे टंकी को बारह घंटे में खाली कर देता है, ठीक है। एम्प्टी लिखा हुआ है यहाँ पे, एम्प्टी लिखा है, यहाँ पर फिल लिखा है। If both taps are opened simultaneously, in what time would the tank get full? दोनों एक साथ काम करेंगे तो कितने समय बाद टंकी भर जाएगी? विशाल जी बोल रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक्स पढ़े हैं, उसमें सिस्टम होता था ना सिग्नल सिस्टम में, causal system, anti causal system, non causal system, उस समय समय नेगेटिव होता था, बट हमारे काम का नहीं है ये सब, ठीक है। यहाँ पर बनाओ इसको, टैंक एम जो है आठ घंटे में भर रहा है, टैंक टैप एन जो है वो बारह घंटे में खाली कर रहा है, दोनों मिलके कितने देर में काम करेंगे? कबीर का आंसर आया ट्वेंटी फोर आवर्स, ठीक है, देखते हैं, करूं मैं सॉल्व। आ, नील का आंसर आया ट्वेंटी फोर बाय फाइव, ठीक है। कबीर का आंसर ट्वेंटी फोर आया था, बाय फाइव चला गया था। विशाल को याद आ गया कॉजल सिस्टम, सिग्नल सिस्टम में पढ़ते थे इलेक्ट्रॉनिक्स में, ट्वेंटी फोर आवर्स। चलिए सॉल्व करता हूं मैं। टैप, टैप मतलब समझते हो ना, नल। टैप एम जो है आठ घंटे में कितना काम कर रहा है, डब्ल्यू वर्क। तो टैप एम जो है एक घंटे में कितना काम करेगा, W by eight. Tap N जो है कितना घंटा ले रहा है, बारह घंटा ले रहा है ना, बारह घंटा में कितना काम कर रहा है, माइनस डब्ल्यू। क्यों, खाली कर रहा है तो माइनस और भर रहा है तो प्लस। तो टैप एन जो है एक घंटे में कितना काम करेगा, माइनस डब्ल्यू बाय ट्वेल्व। ये हो गया, ये दो डेटा मिल गया मुझे।
ठीक। अब टैप एम और एन को अगर एक साथ स्टार्ट कर दें, ठीक, टैप एम प्लस एन अगर एक साथ काम करे तो एक घंटा में क्या काम करेंगे? W by eight minus W by twelve. ये हो गया इनके एक घंटे का काम। आपको बताना है कितने घंटे में टंकी भरेगी। लो, आवर्स को कितना ले लेता था मैं हमेशा, एन मल्टीप्लाइड बाय कितना था, W by eight minus W by twelve is equals to W. तो ये कितना आ जाएगा, N into one by eight minus one by twelve is equals to one. तो कितना आ रहा है ये, एलसीएम वेलसीएम लेना मेरे को कुछ नहीं आता, डायरेक्ट सॉल्व कर देता हूँ। Twelve minus eight divided by twelve into eight is equal to one. तो नंबर ऑफ आवर्स कितने आ गए, twelve into eight divided by four. किससे चले जाएगा ये, ये गया फोर वन से, ये गया थ्री से, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर आवर्स। अगर दोनों एक साथ काम करेंगे तो कितने घंटे में फिल करेंगे, चौबीस घंटे में। अगर दोनों एक साथ फिल करेंगे, एक साथ वर्क करेंगे तो चौबीस घंटे में फिल कर लेंगे। ठीक, तो इसको नोट कर लीजिए। यहाँ से लिखना स्टार्ट किया है मैंने। क्या डाउट पूछा है तुमने? सर मैं सीडीएस की preparation कर रहा हूँ, मुझे एडवांस भी करना पड़ता है। ठीक है, क्या सीडीएस में क्या पूछते हैं मेरे को पता नहीं है, बट क्वांट वगैरह ऐसे ही रहता होगा। यूपीएससी कंडक्ट कराती है ना एग्जाम। चौबीस घंटे आंसर आएगा, लिख लीजिए, इसको नोट कर लीजिए। कॉपी पेन लेके बैठना, नोट करना इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि जब तुम यहाँ पर डेढ़ घंटा दो घंटे का सेशन अटेंड कर रहे हो, कंसेप्ट तो समझ जा रहे हो, ठीक है, कॉपी में अगर नोट कर लोगे तो तीन चार महीने बाद रिवीजन कर सकते हो उस चीज़ का, क्योंकि आप तीन चार महीने बाद फिर से अगर तुम्हें pipes and Cistern का वीडियो देखना पड़े तो वो तुम्हारे लिए टाइम वेस्ट हो जाएगा, वो तुम्हारे लिए टाइम वेस्ट होगा जो नहीं करना है हमें। ठीक, इसीलिए नोट करते रहा कीजिए। अच्छा, ट्रिग्नोमेट्री एंड ट्रायंगल एक्स्ट्रा होता है, ठीक है, थोड़ा सा ट्रिग्नोमेट्री में यहाँ पे भी पढ़ाऊंगा, CSAT में भी। ट्रिग्नोमेट्री में ना एक टॉपिक होता है, पता नहीं तुम लोगों को याद होगा कि नहीं याद होगा। ट्रिग्नोमेट्री में एक टॉपिक होता है हाइट एंड डिस्टेंस। वो देखते हैं पेड़ की परछाई इतनी लंबी बन रही है तो पेड़ से दूरी कितनी होगी। ऐसे वाले क्वेश्चन CSAT में दो तीन बार पूछे गए हैं, रेगुलरली नहीं पूछते हैं बट कभी-कभी पूछे गए हैं। तो एक बेसिक लेवल पे ट्रिग्नोमेट्री आपको ज्ञान होना चाहिए, जो मैं आपको बता दूंगा। बट हाँ, एडवांस लेवल में नहीं पढ़ेंगे क्योंकि ये हाइट एंड डिस्टेंस टॉपिक पूछ रहा है, ट्रिग्नोमेट्री नहीं पूछता CSAT, पर हाइट एंड डिस्टेंस पूछता है। एक बार इसको एक्सप्लेन कर दीजिए। लो एक्सप्लेन कर देता हूँ। टैप एम जो है आठ घंटे में टंकी भर रहा है, टंकी भरने का मतलब डब्ल्यू वर्क करना। तो टैप एम जो है एक घंटे में कितना काम करेगा, सिंपल सा है, डब्ल्यू बाय एट। टैप एन जो है बारह घंटा में टंकी खाली कर रहा है, मतलब माइनस डब्ल्यू वर्क कर रहा है, एक घंटे में कितना काम करेगा, माइनस डब्ल्यू बाय ट्वेल्व। दोनों टैप एक साथ ओपन कर दूंगा तो एक घंटे में कितना काम करेंगे, एम का काम प्लस एन का काम, क्योंकि एन का काम नेगेटिव था तो यहाँ पर माइनस साइन आ गया। ठीक, अब क्या किया, कितना घंटे लग रहे हैं, एन से मल्टीप्लाई कर दिया, एक घंटे में इतना कर रहे हैं, एन घंटे में कितना करेंगे टोटल काम जो कि डब्ल्यू है। सब सॉल्व किया, एन की वैल्यू ट्वेंटी फोर आवर्स। अविनाश को याद आ गया एंगल ऑफ एलिवेशन वाला, हाँ वो आपका हाइट एंड डिस्टेंस का ही टॉपिक होता है। ठीक है, तो इसको नोट कर लिए, आगे बढ़ते हैं, काफी टाइम दे दिए इस क्वेश्चन को। हम्म, ये वाला, ये वाला अभी सेम टाइप के क्वेश्चन करा रहा हूँ, जैसे ये वाला भी सेम ही है लगभग, फिर धीरे धीरे आपको अलग अलग क्वेश्चन कराऊंगा और एंड में सबसे टफ क्वेश्चन जो है ये वाला, ये एक पैसेज बेस्ड क्वेश्चन है। ये आपको एक पैसेज दे दिया है, इस पे आपको चार से पांच क्वेश्चन पूछा है, तो ये पूछा जा सकता है, तो उसको हम लोग करेंगे एंड में। लीजिए इसको सॉल्व कीजिए, इसको सॉल्व कीजिए। एक सिस्टर्न जो है समझा देता हूँ, नॉर्मली छः घंटे में भर जाता है, सिस्टर्न मतलब टंकी, बट चार घंटे ज्यादा लगते हैं जब लीक हो। तो आपको बताना है वही कहानी कि लीक जो है कितने टाइम में एम्प्टी कर देगा पूरे टैंक को, लीक जो है कितने टाइम में एम्प्टी करेगा टैंक को। सुभाष का आंसर आ गया, गुड। सुभाष ने बोला है कि सर सिक्सटीन आवर्स हो सकते हैं। देखो नॉर्मली छः घंटे में टंकी भर रही है, बट लीक के कारण चार घंटे में नहीं भर रही है, चार घंटा एक्स्ट्रा ले रही है। हाँ, जल्दी बनाइए इसको।
डी आया, नन ऑफ दीज, 15 आवर्स। क्या हो रहा है इस बार? सारे, सारे ऑप्शंस आ रहे हैं इस बार तो, इस बार तो सारे ऑप्शंस आने लगे। करूँ मैं सॉल्व इस क्वेश्चन को? हम्म, चलिए मैं सॉल्व करता हूँ। एक सिस्टर्न जो है नॉर्मली 6 घंटे में भर जा रहा है, ठीक है, मान लो पाइप से भर रहा हूँ, टैप से नहीं भर रहा, तो पाइप जो है 6 घंटे में कितना काम कर रहा है? डब्ल्यू वर्क। तो पाइप का 1 घंटे का वर्क कितना आ जाएगा? डब्ल्यू बाय सिक्स, ठीक। अच्छा, लीक का मेरे को नहीं पता, लीक तो फाइंड करना है, तो लीक में मान ले रहा हूँ एक्स घंटे में माइनस डब्ल्यू काम कर रहा है, तो लीक का 1 आवर का वर्क कितना हो जाएगा? माइनस डब्ल्यू बाय एक्स, ठीक। ये निकल गया पाइप के 1 घंटे का काम और लीक के 1 घंटे का काम। अब आपको पता है दोनों मिलके काम करेंगे तो W by six minus W by W by X, ठीक, ये 1 घंटे का काम। टोटल टाइम कितना लग रहा है? देखिए अगर लीक भी वर्क कर रहा है तो 4 घंटा ज्यादा, मतलब 6 प्लस 4 कितना हो गया, 10 आवर्स लगेंगे सेम वर्क में। तो ये, ये, ये सब कैंसल, कितना आया ten by six minus ten by X is equals to one, ठीक है। ये टेन बाय सिक्स ये इधर आ जाएगा, इसको यहाँ पे सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक, ये 1 इधर आया तो ten by six minus one is equals to ten by x, ये हो जाएगा four by six is equals to ten by x. तो एक्स कितना आ गया, एक्स आ गया आपका ten into six by four, कितना हो जाएगा, ये गया 5 से 2, 15 घंटे लगेंगे, अरे क्या खुल गया, 15 घंटे लगेंगे उसको एम्प्टी करने में, 15 आवर्स। आंसर आया था आप सबका 15, गुड, काफी लोगों का 15 आया था। Final answer is 15 hours. अगर सिस्टर्न भरा हुआ है तो लीक को एम्प्टी करने में कितना टाइम लगेगा, 15 घंटे। देख लीजिए, फिर आगे बढ़ेंगे। तुम लोग में से इस साल कौन-कौन, अ, अपीयर कर रहा है प्रीलिम्स में 2023 में, बताइए थोड़ा लिख के, कौन-कौन अपीयर हो रहा है इस बार के प्रीलिम्स में। इसका आंसर तो आ गया ऑप्शन नंबर ए, 15 आवर्स।
आगे बढ़े, अगले सवाल पे आए। नोट तो कर लिए होगे इसको। कौन कौन हो रहा है? परशुराम जी हो रहे हैं, आशु ठीक है, मिथुन और इमरान का 2024 है। ओके चलो एक बार इसको ट्राई करो, ये क्या बोलता है कि क्वेश्चन समझा देता हूं मैं। There, there are two pipes in a tank. Pipe A जो है वो टंकी भरने के लिए है और पाइप बी जो है वो खाली करने के लिए है, ठीक। ए जो है टैंक को 10 घंटे में भर सकता है और बी जो है टैंक को 15 घंटे में खाली कर सकता है। यहां तक तो ठीक है। सवाल क्या है, कितने घंटे लगेंगे इन दोनों को, ठीक है। How many hours will it take to completely fill a half empty tank. मतलब अब क्या हो रहा है, टंकी पहले से आधी भरी हुई है, बाकी आधा भरने में कितना समय लगेगा, ठीक। ये है क्वेश्चन कि टंकी पहले से आधी भरी हुई है, बाकी आधा भरने में कितना समय लगेगा। दोनों का आपको इंडिविजुअल स्पीड दे दिया है कि ए भरेगा 10 घंटे में, बी खाली करेगा 15 घंटे में। बताइए इसको, इसका आंसर। तो जिन लोग भी 2023 टारगेट कर रहे हैं उनकी preparation चल रही है नहीं चल रही है अच्छे से, हम्म, जीएस की और CSAT की दोनों पेपर की। प्री में आपका दोनों पेपर रहता है ना, जीएस वन और CSAT, कि अभी मेंस की ही तैयारी कर रहे हो, अभी प्रीलिम स्टार्ट किए नहीं हो। हम्म, ऑप्शन बी। यार कोई कुछ लोगों का 15 घंटे आया, कुछ लोगों का 20 घंटे आया। हम्म, और 20 घंटे, 20 आवर्स। आप परशुराम जी ने कहा CSAT टफ लग रहा है। आप फर्स्ट टाइम सेशन अटेंड कर रहे हैं परशुराम जी की, आप इसके पहले भी सेशन अटेंड किए हैं हमारा। आदित्य को भी प्रॉब्लम है। जिन जिन को CSAT टफ लग रहा है उन लोग बताना कि इसके पहले कभी सेशन अटेंड, अटेंड किए हो मेरा, कि फर्स्ट टाइम है ये। हम्म, आगे बढ़ा जाए। हम्म, चलो मैं सॉल्व करता हूँ। दो पाइप हैं, पाइप ए जो है भरने के लिए, पाइप बी खाली करने के लिए, ठीक है। पाइप ए जो है वो 10 घंटे में डब्ल्यू वर्क कर रहा है, तो पाइप ए का एक घंटे का वर्क कितना होगा, डब्ल्यू बाय टेन। क्वेश्चन एकदम सिंपल है, बस आपको कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। पाइप बी जो है कितना घंटा ले रहा है, 15 घंटा, कितने काम के लिए, माइनस डब्ल्यू वर्क के लिए।
तो पाइप बी का एक घंटे का वर्क कितना आएगा, माइनस डब्ल्यू बाय फिफ्टीन। ये दो चीजें मैंने निकाल ली, निकाली गए, मुझे गिवन ही था, ठीक है। ये दो चीजें मैंने लिख ली यहाँ तक के, ठीक। अब देखो दोनों अगर मिल के काम करेंगे तो कितना काम होगा एक घंटे में, W by ten minus W by fifteen, ठीक। ये दोनों का एक घंटे का काम है। ध्यान से देखिए, डायरेक्ट इक्वेशन लिख रहा हूं मैं, ध्यान से देखिए, डायरेक्ट इक्वेशन लिख रहा हूं मैं, ठीक। क्या बोल रहा है ये, एक घंटे में दोनों मिलके इतना काम करेंगे, ठीक। टोटल टाइम कितना लगेगा, एन, एन से मल्टीप्लाइड कर दिया, नंबर ऑफ आवर्स। ये किसके बराबर होगा, कितना टाइम पूछा है, how many hours will it take to completely fill half empty tank. तो इसको W के बराबर करूंगा कि W बाय टू के बराबर करूंगा, जल्दी बताओ मेरे को, जल्दी बताइए। W वर्क करेगा कि W बाय टू वर्क होगा, क्योंकि आधी टंकी तो पहले से भरी हुई है। हाँ, यहाँ पे आपको सिर्फ W बाय टू लिखना है और कुछ नहीं करना, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, W W सब कैंसिल हो जाएगा, N इंटू कितना आ जा रहा है, fifteen minus ten divided by ten into fifteen, this is equal to one by two. आगे का यहाँ है, कितना आएगा, डायरेक्ट एन लिखते हैं, पाँच आ जाएगा, पाँच इंटू दस, दस इंटू पंद्रह divided by five into two, तो फाइव इंटू टू टेन कट गया, final answer is fifteen hours, option number B, fifteen hours, W by two work होगा। नोट कर लो आराम से, ठीक है। आंसर कितना आ जाएगा, एन इज इक्वल्स टू पंद्रह घंटे। कितना फिल होने में, डब्ल्यू बाय टू टंकी फिल होने में, क्योंकि हाफ जो है पहले से भरा हुआ है। आदित्य जी ने कहा है कि नहीं, Aditya ji first time attend कर रहे हैं, तो आप जाइए प्लेलिस्ट में इस सेशन के बाद, ठीक है। pipes and cistern तो खत्म हो जाएगा आज, इसके बाद आप जाइए प्लेलिस्ट में और क्वांट के कुछ नहीं तो कम से कम मैंने आठ से नौ टॉपिक खत्म कर दिए हैं। उन वीडियोस को देखिए उसी सीक्वेंस में जिस सीक्वेंस में मैंने अपलोड किया है, ठीक। CSAT क्लियर हो जाएगा। जिनका भी फर्स्ट क्लास है अब जाकर देखिए, सिंपल इसी बेसिक इसी बेसिक तरीके से मैंने पढ़ाया है, तो वो क्लियर हो जाएंगे आपके कंसेप्ट, ठीक। और अगर इस साल का प्री टारगेट कर रहे हैं क्लियर करना, तो याद रखिएगा जो मैंने कोर्स आपको बताया था S I P plus study I Q dot com पे जाके, बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाला है आपके लिए, ठीक है, बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाला है। जो इस साल प्रीलिम्स पे फोकस कर रहे हैं उन्हीं के लिए ये प्रोग्राम है।
ठीक है, तो देखना उसको जाके, S I P plus, you know six thousand rupees में। सिक्स थाउजेंड रुपीज़ कब होगा? जब आप मेरा कोड यूज करेंगे एटी लाइव, सब कुछ कैपिटल में। सिक्स थाउजेंड में आपको GS paper one, CSAT, revision booklet, test, all India test, topic wise test, सारी चीज़ें मिल रही हैं और पूरा का पूरा सिलेबस आपका मार्च एंड तक फिनिश हो जाएगा। तो इस चीज़ को जाकर देखना ज़रूर, ठीक है। हम्म, निशा जी का कहना है माइनर मिस्टेक। देखो वो क्वांट है ये, मैं आपको जब रीजनिंग पढ़ाया था, पढ़ाया नहीं था, जब CSAT 2022 हम लोग सॉल्व किए थे तो मैंने आपको बताया था उस समय कि कैलकुलेशन मिस्टेक रीजनिंग में नहीं होगी, ठीक है, बट क्वांट में होती है क्योंकि मैथ्स है, कुछ नहीं कर सकता इसके लिए कोई। तो आप जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना आपके लिए बेटर होगा, मिस्टेक्स उतने कम होंगे जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे। ठीक, आगे बढ़ा जाए। चलिए ये क्वेश्चन तो हो गया, ये वाला। अच्छा, इस क्वेश्चन को थोड़ा सा मैंने चेंज किया है, ठीक है, एक बार समझा देता हूँ फिर आप बनाना। तीन टैंक है, ठीक है, ए बी और सी, ए बी और सी तीन, तीन टैप हैं, सॉरी तीन टैप। ए जो है दस घंटे में भर रहा है, बी जो है बीस घंटे में भर रहा है और सी जो है पच्चीस घंटे में भर रहा है। ठीक, अलग अलग काम कर रहे हैं तो इतना समय ले रहे हैं। क्वेश्चन समझ लीजिए फिर सॉल्व करना। तीन टैप है ए बी सी, टैप ए जो है दस घंटे में भर रहा है, बी बीस घंटे में और सी पच्चीस घंटे में। सबसे पहले क्या किए, तीनों को ओपन कर दिए, ठीक है, तीनों को ओपन कर दिए। उसके बाद दो घंटे के बाद टैप सी को बंद कर दिए, ए और बी चलता रहा, सी को बंद कर दिए दो घंटे के बाद। उसके बाद जब चार घंटे हुए तो बी को बंद कर दिए, ठीक, ए चला उसके बाद एंड तक के। तो आपको ये बताना है percentage of work done by tap A. अब आपको परसेंटेज बताना है कि ए अकेले ने कितना काम किया। देखो ये क्वेश्चन को, अच्छा क्वेश्चन है जिसमें पाइप सिस्टम और परसेंटेज दोनों का कंसेप्ट मिला के सवाल बन गया। बनाइए इस क्वेश्चन को। एक जो टैप सी है वो दो घंटे चला, टैप बी जो है वो चार घंटे चला और बाकी काम जो है वो टैप ए ने किया। तो आपको बताना है percentage of work done by tap A itself.
करिए इसको सॉल्व, अच्छा क्वेश्चन है। नहीं आया किसी का आंसर? आ, मिथुन जी का आंसर आया 52%, ठीक है, एक आंसर मिल गया मुझे 52% का। सही है या गलत है मुझे नहीं पता, सॉल्व करेंगे तो पता चलेगा, बट एक आंसर आया 52%। और किसी का? हम्म, एक ही आंसर आया है अभी तक के। करूँ मैं सॉल्व इस क्वेश्चन को? आ, ठीक है, एक और आंसर आया है 75 का। चलिए मैं सॉल्व करता हूँ, देखते हैं क्या होगा। ठीक, आ, टैप ए बी सी क्या पूरा लिखना है? अब डायरेक्ट लिख सकता हूँ। टैप ए का एक घंटे का वर्क डायरेक्ट लिख देता हूँ अगर तुम लोग को डाउट ना हो तो, डब्ल्यू बाय टेन। टैप बी का एक घंटे का वर्क डायरेक्ट लिख देता हूँ, क्योंकि एग्जाम में भी तो तुम लोग डायरेक्ट ही लिखोगे, थोड़ी ना पूरा स्टेप लिखोगे। टैप सी का एक घंटे का वर्क डब्ल्यू बाय ट्वेंटी फाइव। ठीक है, ये इसमें किसी को डाउट नहीं है। W by ten, W by twenty, W by twenty five, तीनों टैप का एक एक घंटे का वर्क। अब ध्यान से देखिए, लेट, ठीक है, time required to fill the tank, तीनों एक साथ ओपन कर रहे हो तो टंकी भरने में जो टाइम लग रहा है वो है एन आवर्स। ठीक है, मैंने मान लिया वो है एन आवर्स। यहां तक देखिए, ए जो है एक घंटे में डब्ल्यू बाई टेन काम कर रहा है, बी जो है डब्ल्यू बाई ट्वेंटी काम कर रहा है, और सी जो है वो डब्ल्यू बाई ट्वेंटी फाइव काम कर रहा है। ठीक, टोटल टंकी भरने में नौ एन घंटे लग रहे हैं, नौ नहीं एन। ठीक, अब देखो यहां से, इसमें मेरे को तुम लोग बताओगे कमेंट करके, मैं नहीं बताऊंगा, तुम लोग बताओगे। क्या बताओगे कि टैप सी कितने घंटे काम कर रहा है और टैप बी कितने घंटे काम कर रहा है और टैप ए, ये तुम मेरे को बताओ क्वेश्चन में से पढ़ के। टैप सी कितने घंटे काम करेगा, टैप बी कितने घंटे काम करेगा और टैप ए कितने घंटे काम करेगा। जल्दी से लिख के बताइए, जल्दी से, क्योंकि वो समझ गए तो क्वेश्चन बन गया।
हम्म, वो समझ गए तो सवाल बन गया। टैप ए बी सी कितने घंटे काम कर रहे हैं? हम्म, ये है ना, क्या बोला है, दो घंटे बाद टैप सी बंद हो जा रहा है, ठीक है, दो घंटे बाद, तो टैप सी का टोटल वर्क कितना होगा? टैप सी का two into W by twenty five, ठीक है। टैप सी कितने देर काम करेगा? दो घंटा, तो two into W by twenty five, ये किसने काम किया? सी ने, प्लस बी कितना घंटे काम कर रहा है? चौथे घंटे में बी को बंद कर दे रहे हैं, मतलब बी कितना देर काम कर रहा है? बी काम कर रहा है four into W by twenty, ठीक है, four into W by twenty plus A कितना देर काम करेगा? ए जो है पूरा एन आवर्स काम करेगा, तो N into W by ten, this should be equal to total work, ठीक है। ये क्वेश्चन समझ में आई? ये दो घंटे, यहीं से आपका परसेंटेज भी निकलेगा, ठीक है। ये सी का काम है, ये बी का काम है, और ये है आपका ए का वर्क, ठीक है। This is A B C, और ये टोटल वर्क के बराबर हो जाएगा डब्ल्यू। तो डब्ल्यू तो कैंसिल हो जा रहा है, कितना आ रहा है फिर देखो equation, two by twenty five plus four by twenty को क्या लिख सकता हूं मैं, अच्छा अभी ऐसे लिख देते हैं, plus N by ten is equals to one, ये आ गया two by twenty five plus one by five plus N by ten is equals to one, ये कितना आ जा रहा है, ये हो जा रहा है आपका seven by twenty five plus N by ten is equals to one. और अगर इसको सॉल्व करें तो कितना आएगा, N by ten is equals to one minus seven by twenty five, ये आ रहा है, हम्म, कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव क्या एटीन बाय ट्वेंटी फाइव आ रहा है ना, तो N is equals to ten into eighteen by twenty five, ये गया टू से, ये गया फाइव से, thirty six by five hours, ये लग रहा है टोटल टाइम, यहाँ तक के मैंने निकाल लिया। एन कितना आ रहा है, टोटल टाइम कितना लगेगा, thirty six by five hours. यहाँ तक एक बार नोट कर लीजिए, फिर परसेंटेज निकाल देता हूँ। यहाँ तक एक बार नोट कर लो, एन की वैल्यू आ गई थर्टी सिक्स बाय फाइव, ठीक।
अब देखो परसेंटेज ऑफ ए क्या पूछा है, find the percentage of work done by A. A ने टोटल कितना काम किया, N into W by ten, ठीक है। ए ने कितना काम किया, N into W by ten, N into W by ten, this is A work. Total work कितना था, डब्ल्यू इंटू हंड्रेड परसेंट, ये क्या हो गया, into hundred percentage. W W cancel हो गया, एन कितना था, thirty six by five into ten into hundred, ये आ रहा है। तो सॉल्व करो कितना आ जाएगा, इससे कट गया, ये गया टू से, थर्टी सिक्स टू ज़ा सिक्स टू ज़ा, सॉरी हाँ सिक्स टू ट्वेल्व और वन ऊपर और थ्री टू सिक्स, सेवेंटी टू परसेंट। क्या कोई ऑप्शन है? सेवेंटी टू परसेंट। आंसर क्या आएगा, नन ऑफ दीज। ये रहा आपके सामने seventy two percent, answer is none of these. A कितना परसेंट काम कर रहा है, बहत्तर परसेंट। लिख लीजिए इसको, इसको नोट कर लीजिए। आया था किसी का आंसर? निक का आंसर आया था डी, बट निक ने लिखा था सिक्सटी टू परसेंट, सिक्सटी टू नहीं सेवेंटी टू परसेंट। पहले क्या किया, एन निकाल लिया, thirty six by five hours तक काम किया है टैप ए। उसके बाद ये क्या है, टैप ए का work divided by total work into hundred percent. Note कर लो इसको, समझ में आया, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ ये वाला क्वेश्चन? सिक्स सेवेंटी टू परसेंट। तो ऑप्शन में, ऑप्शन में आएगा ऑप्शन नंबर डी, ब्रैकेट में लिख लेना सेवेंटी टू परसेंट, not seventy five. तो इसको देख लीजिए इस सवाल को, फिर आगे बढ़ेंगे। क्या डाउट है भाई? हम्म, कर लीजिए इसको नोट, फिर आगे बढ़ते हैं।
चलिए लिख लिए इसको। अब देखो, अब आज के सेशन में हमारे पास चार क्वेश्चंस बचे हुए हैं, ठीक। आई होप इसमें कॉन्फिडेंस आ गया होगा। ये चार क्वेश्चन जो है सेम डेटा के हैं, पैसेज बेस्ड क्वेश्चन। तो इसको पढ़िए, ये जो इंफॉर्मेशन दिया हुआ है, और इस इंफॉर्मेशन के बेसिस पे आपको पहला वाला क्वेश्चन सॉल्व करना है। इसमें पढ़िए इस क्वेश्चन को, हम्म, बनाइए इसको। क्या बोल रहा है इस क्वेश्चन में, एक बार क्वेश्चन समझ लो फिर सॉल्व करना, आपको टाइम दूँगा। दस पाइप्स हैं सेट एक्स में, ठीक है, जो सत्तर परसेंट ऑफ टैंक फिल करते हैं सात मिनट में। दस पाइप आते हैं सेट एक्स कैटेगरी में जो सत्तर परसेंट भर रहे हैं सात मिनट में। अच्छा, और पाँच पाइप आते हैं सेट वाई कैटेगरी में जो थ्री बाय एट ऑफ टैंक भरते हैं तीन मिनट में। और एक थर्ड सेट भी है सेट जेड, जिसके अंदर आठ पाइप आते हैं जो five by ten tank fill करते हैं दस मिनट में। तो आपको बताना है अगर तेईस पाइप को एक साथ ओपन कर दें तो कितने मिनट में टंकी भर जाएगी, पूरे के पूरे तेईस पाइप्स को एक साथ अगर ओपन कर दें तो। ये है क्वेश्चन, ठीक है। तेईस पाइप होंगे ना, दस पाइप एक्स में, वाई में हो गए आपके पाँच पाइप और जेड में हो गए आठ पाइप। करिए इसको सॉल्व। अगर पूरे तेईस एक साथ हो जाएँगे तो। आदित्य जी ने क्या डाउट पूछा है, sir you are clear other most important topic of quant. हाँ जी, क्वांट के काफ़ी सारे टॉपिक्स हम कवर कर चुके हैं। सेशन खत्म होने के बाद प्लेलिस्ट चेक करना, ठीक। बनाइए किसी से, ये अच्छा सवाल है, अगर ये बना लोगे तो ये टॉपिक फिनिश है, इसीलिए आखिरी क्वेश्चन यही रखा हूं मैं। अगर ये चार सवाल आपने बना लिए तो टॉपिक आपका क्लियर है pipes and Cistern का। सारा कॉम्बिनेशन मैंने ले लिया, टंकी खाली हो रही है, नेगेटिव वर्क, पॉजिटिव वर्क, सब कुछ। निक का आंसर आया है बी, ठीक है। मिथुन का भी आंसर आया है B, five into five by seven minute. देखते हैं, बाकी और किसी का? चलिए मैं सॉल्व करता हूँ, मैं सॉल्व करता हूँ, ठीक। देखो x के अंदर दस पाइप हैं जो सत्तर परसेंट भर रहे हैं सात मिनट में। इसको मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, ठीक है, ऐसे करके लिख रहा हूँ। टेन ठोक एक्स पाइप जो है कितना मिनट ले रहे हैं भाई, दस पाइप से कहाँ गया, आ, सात मिनट में, सेवन मिनट में कितना वर्क कर रहे हैं, सेवेंटी परसेंट, मतलब दिस थिंग, ठीक। तो दस ठोक जो एक्स पाइप है वो एक मिनट में कितना वर्क करेंगे, ठीक, सेवन नीचे जाएगा तो कैंसिल हो जाएगा, ये तो वैसे ही कैंसिल था, मतलब W बाय टेन। तो एक एक्स पाइप जो है वो एक मिनट में कितना वर्क करेगा, W बाय हंड्रेड। ये चीज समझेगी नहीं, एक पाइप लिखने का जरूरत इसीलिए है क्योंकि आगे के क्वेश्चंस में काम आएगा। मैंने क्या किया, दस ठोक थे एक्स कैटेगरी के पाइप, सात मिनट में इतना वर्क कर रहे थे, सेवन बाय टेन डब्ल्यू। तो दस पाइप एक मिनट में कितना करेंगे, डब्ल्यू बाय टेन, और एक पाइप एक मिनट में कितना करेगा, डब्ल्यू बाय हंड्रेड। ये हो गया एक्स पाइप का। आता हूं वापस, वाई का क्या है, पांच पाइप तीन मिनट में थ्री बाय एट वर्क कर रहे हैं ना। पांच ठोक वाई के जो पाइप हैं वो तीन मिनट में कितना वर्क कर रहे हैं, थ्री डब्ल्यू बाय एट इतना वर्क कर रहे हैं। तो पांच ठोक वाई के जो पाइप हैं वो एक मिनट में कितना वर्क करेंगे, डब्ल्यू बाय एट, मतलब एक ठोक वाई का जो पाइप है वो एक मिनट में कितना वर्क करेगा, हाँ, डब्ल्यू बाय फोर्टी। ये मेरे को एक और डेटा मिल गया, एक ठोक वाई का पाइप एक मिनट में इतना काम कर रहा है, ठीक, एक वाई का पाइप एक मिनट में इतना वर्क कर रहा है। अब क्या बचा, एक और था ना जेड, जेड में कितने आठ पाइप हैं, फाइव बाय टेन का मतलब कितना होता है, वन बाय टू, आठ जेड है दस मिनट में, आठ ठोक जेड का पाइप दस मिनट में कितना वर्क करेगा, डब्ल्यू बाय टू, यही मेंशन है, दस मिनट में डब्ल्यू बाय टू। तो आठ ठोक जेड का पाइप एक मिनट में कितना वर्क करेगा, डब्ल्यू बाय ट्वेंटी, मतलब एक जेड का पाइप एक मिनट में कितना वर्क करेगा, डब्ल्यू बाय वन सिक्सटी।
ये मैंने तीन चीजें लिख दी आपके सामने, ये मैंने तीन चीजें लिख दी यूनिटरी मेथड से। अब ये स्लाइड कॉमन रहेगी चारों क्वेश्चन के लिए, इसको आप एक बार नोट कर लो, डाउट है तो पूछ लो। अब मैं सवाल बनाऊंगा। एक एक्स का पाइप एक मिनट में डब्ल्यू बाई हंड्रेड काम कर रहा है, एक वाई का पाइप एक मिनट में डब्ल्यू बाई फोर्टी काम कर रहा है, और एक जेड का पाइप एक मिनट में डब्ल्यू बाई वन सिक्सटी काम कर रहा है। ठीक, अच्छा सॉरी, फिल द टैंक और जेड जो है एम्प्टी कर रहा है ना, तो minus W by this thing, यहाँ माइनस लगा देना। क्वेश्चन में क्या लिखा है, ये फिल कर रहा है एक्स और वाई भी फिल कर रहा है और जेड जो है वो एम्प्टी कर रहा है, इसीलिए ये दोनों में प्लस और इसमें माइनस। ठीक, इसको नोट कर लो जल्दी से, फिर सवाल बनाते हैं। ये माइनस डब्ल्यू वर्क करेगा, लिख लिए। मिथुन ने पूछा नेक्स्ट क्लास कब है। यार ये study iq का चैनल सब्सक्राइब करो, उसमें आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा, एक दिन पहले इवेंट डल जाता है, मोस्ट प्रोबेबली फ्राइडे को ही होगा। चलिए सवाल पे आता हूँ अब मैं, नोट कर लिए उसको। तो क्या है मेरा क्वेश्चन कि अगर how many minutes will it take, अगर सारे के सारे तेईस पाइप को ओपन कर दिए जाएं तो, ठीक, तो मिनट्स कितने हो जाते हैं, एन मिनट्स। ठीक, अब देखिए एक एक्स का पाइप डब्ल्यू बाई हंड्रेड काम कर रहा है, तो दस ठोक एक्स का पाइप कितना काम करेंगे, क्योंकि दसों पाइप ओपन है ना एक्स के, तो ten into W by hundred, ये हो गया एक्स का काम, प्लस वाई का क्या स्थिति थी, वाई में पांच पाइप है ना, वाई का एक पाइप डब्ल्यू बाय फोर्टी काम कर रहा है, वाई का एक पाइप, कितने टोटल पाइप है वाई में, पांच, तो पांच इंटू डब्ल्यू बाय फोर्टी, ठीक, माइनस, क्योंकि जेड का नेगेटिव वर्क है, आठ पाइप है जेड के, जेड का एक पाइप इतना काम कर रहा है तो कितना हो जाएगा, आठ into W by one sixty, this should be equal to W. अब आपको यहाँ से एन निकालना है, ठीक है, अब आपको यहाँ से एन की वैल्यू निकालनी है, डब्ल्यू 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 सब कैंसिल हो गया, कितना आएगा, n into one by ten plus one by eight, ठीक, माइनस कितना हो जाएगा, one by twenty is equals to one, ये आ रहा है सिचुएशन। ठीक है, तो ये कितना बन जाएगा, एन इंटू, अगर एलसीएम ट्वेंटी ले लिया जाए, ठीक, तो ये two minus one plus one by eight is equals to one, ठीक है, तो ये आ जाएगा वन बाय ट्वेंटी, सीधा सीधा दिख रहा है। N is equals to ठीक, ट्वेंटी आ गया, one by twenty, eight plus twenty, तो twenty into eight divided by twenty eight. इसको आगे सॉल्व कर लेंगे तो आंसर मिल जाएगा। Twenty into eight divided by twenty eight. तो किससे जा रहा है ये? ये गया आपका फाइव से चला गया और ये आ गया सेवन, तो एट फाइव ज़ा आंसर कितना आना चाहिए, फोर्टी बाय सेवन। कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है? हम्म, ये वाला five into five by seven, five into five by seven कितना होता है, seven into five plus five divide by seven means forty by seven. Option number B is the right answer, option number B note कर लीजिए। मिक्स फ्रैक्शन आपको पता होना चाहिए, अगर नहीं पता है तो ये याद रखना, ये भी नोट कर लेना। ए बी बाय सी से अगर मल्टीप्लाई हो रहा है तो इसका मतलब क्या है, A into C plus B divided by C. ये होता है मिक्स फ्रैक्शन का मतलब। कर लीजिए नोट इसको। Answer is five into five by seven. सिर्फ निक का आंसर आया था और मिथुन जी का। नोट हो जाएगा तो बताना, फिर आगे बढ़ेंगे, इसी का सेकेंड पार्ट में आएंगे। आगे बढ़े, चलिए इस स्लाइड को तो रहने देते हैं, इसका काम पड़ेगा फिर से। अच्छा, क्या है अगला पार्ट इसका, कि अगर चार पाइप्स जो है जेड के उनको मैं क्लोज कर दूं, बाकी सब ओपन रखूं, तो कितने समय में टैंक फिल होगा। जेड के चार पाइप बंद कर रहा हूं, ठीक है, बाकी सारे नॉर्मली चल रहे हैं, तो अब बताइए कितना समय लगेगा फिल करने में। इसलिए मैं ये वाला डेटा अलग से लिखा था, एक एक मिनट का कंट्रीब्यूशन, एक एक पाइप का। जेड के चार पाइप बंद हो गए हैं, बताइए आंसर किसका आएगा, देखते हैं कौन सबसे पहले आंसर देगा। हम्म, चार पाइप बंद कर दिए हैं जेड के। जेड में थे कितने पाइप? आठ पाइप थे ना, तो चार बंद हो गए हैं। किया जाए सॉल्व? चलो एक मिनट ले लो, एक मिनट आपको दे रहा हूँ, सॉल्व कर लीजिए। फाइव मिनट आया चेतन का आंसर, देखते हैं। एक ऑप्शन आया है, ऑप्शन नंबर ए, एक आदमी का। चलिए मैं ही सॉल्व करता हूँ, कोई बात नहीं। देखो चार पाइप क्लोज कर दिए हैं ना जेड के, बाकी सब तो नॉर्मल ही है। बाकी सब नॉर्मल है का मतलब क्या है, ठीक है, ten into W by hundred और five into W by forty, A और बी तो चल रहे हैं। क्या हो रहा है, ten into W by hundred plus five into W by forty, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय एन, ये तो चल ही रहा है। अब माइनस में क्या होगा, डब्ल्यू बाय, देखो एक पाइप जेड का कितना काम कर रहा है, minus W by one sixty. Total pipe आठ थे, आठ में से चार को बंद कर दिया हूं, तो कितना हो जाएगा, four into W by one sixty, मतलब four into W by one sixty, ये आ जाएगा डब्ल्यू के बराबर। अब आपको एन निकालना है, ठीक है, डी आया है, बी आया है, सब आंसर आ रहे हैं, देखते हैं। डब्ल्यू तो कैंसिल हो जाएगा, क्या बन रहा है अब यहाँ पर, one by ten plus one by eight minus one by forty, अब ये आ रहा है इज इक्वल टू वन, ठीक, तो वही कहानी, ये क्या हो जाएगा, one by ten minus one by forty करोगे तो four minus one by forty plus one by eight, ये आ रहा है is equals to one. Three by forty, अब क्या करेंगे, एन एलसीएम ही ले लेते हैं, फोर्टी, यहाँ पे आ जाएगा थ्री और यहाँ पे कितना आ जाएगा फाइव इज इक्वल्स टू वन, ठीक है, एट फाइव से फोर्टी होता है, तो एन की वैल्यू कितनी हो गई, फोर्टी डिवाइड बाय एट, मतलब पाँच मिनट। जिसका आंसर ए आया था उसी का आंसर सही आया था, ठीक है, A is equals to five minute. Note कर लीजिए। बस चेंज क्या किया हूं मैं, आठ से मल्टीप्लाई नहीं करोगे, चार से करोगे, क्योंकि चार पाइप बंद हैं जेड के। नोट कर लीजिए इसको, ऑप्शन नंबर ए, जेड के चार पाइप बंद हो गए हैं, बाकी चार खुले हैं। Answer is five minutes.
नोट कर लीजिए इसको, फिर इसका थर्ड पार्ट में आएंगे। सब कुछ सेम था, सिर्फ वहां पर एट की जगह फोर कर देना है। आगे बढ़ा जाए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखिए तो क्या कह रहा है ये, ये देखिए ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्या बोल रहा है देखो क्वेश्चन में कि अभी जो है टैंक जो है आधा भरा हुआ है, ठीक, एक्स और वाई दोनों को बंद कर दिया पूरी तरह से, कितना मिनट लगेगा जेड को खाली करने में, empty the tank if alternate taps of set Z are close. Alternate tap, एक जैसे एक अगर खुला है तो उसके बाजू वाला बंद होगा, फिर उसके बाजू वाला खुला होगा, उसके बाजू वाला बंद होगा। तो उस केस में कितना समय लग रहा है टैंक को खाली होने में? एक्स और वाई पूरी तरह से बंद हो गए हैं अब, और जेड का भी ऑल्टरनेट बंद है, ठीक। तो आंसर आया है आप लोगों का ऑप्शन बी बता रहे हैं दो जन। सॉल्व कर लीजिए, आपको एक मिनट दे रहा हूँ, ठीक है। इमरान जी का भी आंसर आ गया है। देखो हो क्या रहा है बेसिकली, सेट जेड, ठीक है, जेड के अंदर में कितने टाइप होंगे, जेड वन होगा, जेड टू होगा, जेड थ्री होगा, जेड फोर होगा, जेड फाइव होगा, जेड सिक्स होगा, जेड सेवन होगा और जेड एट होंगे, ठीक है। आठ टैप थे जेड में। ऑल्टरनेट बंद कर रहा हूं, मतलब ऑल्टरनेट टैप बंद करने का मतलब क्या है, ये बंद कर दो, कितने टैप खुल रहे हैं फिर? एक, दो, तीन और चार। टोटल टैप जेड के कितने ओपन होंगे? चार टैप जेड के। एक्स और वाई तो वैसे ही बंद है, ठीक, एक्स और वाई जो है वो वैसे ही बंद है, तो क्या हो जाएगा इसका answer? Let number of minutes be, let number of minutes be N, ठीक है, एन। अब क्या करूँगा इसमें मैं, एन इंटू वर्क क्या कर रहा है, सिर्फ सिर्फ जेड वर्क कर रहा है, जेड के भी कितने, चार, तो चार इंटू डब्ल्यू बाय वन सिक्सटी। और ये किसके बराबर होना चाहिए, कितना वर्क करना है, आधी टंकी को खाली करनी है, ठीक है, एम्प्टी द टैंक, हाँ टैंक जो है वो आधा ही भरा है, मतलब डब्ल्यू बाय टू। सॉल्व कर लीजिए, डब्ल्यू डब्ल्यू कैंसल, एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, one sixty by four into two, मतलब one sixty by eight. Final answer बीस minute, option number B, option number B, बीस मिनट, ऑप्शन नंबर बी। तुम बोलोगे सर नेगेटिव क्यों नहीं लिए, क्योंकि सिर्फ जेड ही काम कर रहा था, तो मेरे को पता है वो नेगेटिव वर्क कर रहा है, तो उसमें इसीलिए माइनस साइन को मैंने नहीं लिया। अगर कोई पॉजिटिव फिल करने वाला होता एक्स या वाई में से कोई एक, तो फिर इसको नेगेटिव लेता, उसको पॉजिटिव लेता। यहाँ पे अकेला काम कर रहा है इसलिए फर्क नहीं पड़ रहा। तो आंसर आएगा बीस मिनट। चार ही टैप खुले होंगे, चार टैप बंद कर दे रहा है जेड के। कर लीजिए नोट, फिर एक और, इसका एक और पार्ट बच रहा है, आगे बढ़ा जाए। एक अच्छा सवाल, अगर इसके बाद जो वाला जो क्वेश्चन है इसी पैसेज का, अगर वो सवाल तुमने बना दिया, ठीक, तो इसके बाद तुमको pipes and Cistern में कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है, इसलिए मैं कुछ पढ़ाऊँगा भी नहीं उसके बाद। जो लास्ट क्वेश्चन है वो एक्चुअल में लास्ट क्वेश्चन है, क्यों? क्योंकि वो वो कर लिए तो सारे कंसेप्ट इसके रिवाइज हो जा रहे हैं, ठीक। तो चलिए आते हैं उस क्वेश्चन पे, एक बार मैं आपको समझा देता हूँ, फिर आप इसको सॉल्व करना। एक बार क्वेश्चन को समझा देता हूँ। क्या बोल रहा है कि सेट एक्स में और सेट वाई में मैंने एक एक पाइप और ऐड कर दिया, ठीक, एक्स और वाई वाले सेट में मैंने एक एक पाइप और ऐड कर दिया, ठीक, और जेड में जो पाइप थे उसकी कैपेसिटी 20% बढ़ा दी ओरिजिनल वैल्यू से, कितना बढ़ा दिया? बीस परसेंट ओरिजिनल वैल्यू का, ठीक। अच्छा, उसके बाद सारे के सारे टैप को दो बज के फिफ्टी एट मिनट पे मैंने ओपन किया, ठीक है, और टैंक पूरा खाली था। तो आपको बताना है at what time does tank get filled. तीन बज के पाँच मिनट, चार मिनट, दस मिनट और तीन बज के तीन मिनट। तो बनाइए इस क्वेश्चन को, दो मिनट आपको दे रहा हूं मैं। एक्स और वाई में एक एक पाइप बढ़ाया हूं और जेड में हर पाइप की कैपेसिटी बढ़ा दिया हूं, कितना? बीस परसेंट। देखिए इसको सॉल्व करके, एक्स में पहले दस था ना, तो अब ग्यारह पाइप हो जाएंगे, वाई में पाँच था तो छः हो जाएंगे, जेड में आठ का आठ ही रहेंगे पर उनकी कैपेसिटी बढ़ गई है। चेतन ने आंसर दिया है ऑप्शन नंबर ए, तीन बज के पाँच पी एम पे, टू फिफ्टी एट पे ओपन किए हैं। बेसिकली आपको मिनट्स निकालना है और फिर इसमें ऐड कर देना है दो बज के अंठावन मिनट पे। और किसी का नहीं आया आंसर? ले लीजिए समय, अटेम्प्ट ज़रूर करिए इस क्वेश्चन को। करूँ मैं सॉल्व? हम्म, आंसर तो नहीं आ रहा। चलिए बनाया जाए इस सवाल को। ध्यान दो यहाँ पे सब लोग, ठीक है, यहाँ ध्यान दीजिए। एक्स और वाई में देखो, एक्स में कितने पाइप थे? दस, और वाई में कितने थे? पांच, ठीक। हाँ, तो एक्स में अब कितने हो जाएंगे? टेन प्लस वन मतलब ग्यारह पाइप हो जाएंगे एक्स में, और वाई में कितने हो जाएंगे? फाइव प्लस वन मतलब सिक्स पाइप, ठीक ठीक, आपको सिक्स पाइप्स हो जाएंगे ग्यारह में। Z में कितने पाइप हैं? Z में तो आठ ही पाइप हैं, पर पर Z में हर एक पाइप की कैपेसिटी जो है वो बीस परसेंट बढ़ा दी गई है, बीस परसेंट ऑफ ओरिजिनल वैल्यू, ठीक। तो देखो तो ओरिजिनल वैल्यू कितना था Z का, कैपेसिटी का, ये कहीं बनाया था मैंने, हाँ ये देखिए ये था Z। Z का एक pipe W by one sixty, एक मिनट में इतना काम करता था, minus W by one sixty. अगर मैं ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज करूं Z की कैपेसिटी में, ठीक है, तो क्या आ जाएगा, एक पाइप कितना काम करता था, minus W by one sixty, ठीक, अब कितना हो जाएगा बढ़ के, हाँ, minus W by one sixty का टेन, टेन परसेंट है ना, ट्वेंटी परसेंट है, कितना बढ़ाए हैं, ट्वेंटी परसेंट सॉरी, हम्म, तो यहाँ पर लिख लो ट्वेंटी परसेंट, इतना बढ़ गया, मतलब कितना आ जाएगा, minus W by one sixty, one plus twenty by hundred five, मतलब minus W by one sixty into six by five. हर एक पाइप की कैपेसिटी इतनी हो गई, minus W by one sixty into six by five. ये नोट कर लीजिए, जो बीस परसेंट इंक्रीज की बात हुई है ना, पहले कितना था कैपेसिटी, एक पाइप एक मिनट में इतना काम करता था, बीस परसेंट बढ़ा दिया तो अब इतना काम करेगा। इसको नोट कर लो, फिर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। इसलिए बोलता हूँ परसेंटेज क्लियर रहे तो काफी सारे सवाल बन सकते हैं। कर लीजिए इसको एक बार नोट, फिर आगे बढ़ते हैं। रक्षिता जी का डाउट है कि मेरे कमेंट्स नहीं दिख रहे हैं, दिख रहे हैं कमेंट्स, क्या डाउट है आपका बताइए। ठीक, minus W one by sixty into six by five. अब देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये रहा क्वेश्चन ना, इन सबको एक साथ ओपन कर दिया, आपको टाइम निकालना है, ठीक है। तो let the time be n minutes, ठीक है, एन मिनट्स में फिल हो रहा है टैंक। अब देखते जाओ, यहां पे लिख रहा हूं मैं इक्वेशन, एन तो इधर आ गया, ठीक, ए पाइप का कैपेसिटी कितना था, ए एक्स पाइप का, यहां लिखा हूं एक्स पाइप, एक एक्स पाइप एक मिनट में इतना काम करता था, ठीक।
आपको पता है एक्स में अब कितने पाइप हैं, ग्यारह, तो कितना हो जाएगा eleven into W by hundred. पहला इक्वेशन, पहला टर्म आ गया eleven into W by hundred plus, देखते हैं बी में कितने हैं, वाई में कितने हैं, छह पाइप है वाई में। आ, इसका कंट्रीब्यूशन कितना था वाई का, डब्ल्यू बाय फोर्टी, तो अब क्या हो जाएगा, छह पाइप है तो six into W by forty minus minus Z में तो अभी भी आठ पाइप है, पर वो आठ पाइप का कंट्रीब्यूशन क्या हो गया है, minus W by one sixty into six by five. तो क्या करूंगा यहाँ पर, माइनस आठ into W by one sixty into six by five, ये होगा डब्ल्यू के बराबर। इसमें आपको एन की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। ये इक्वेशन बनेगा एग्जैक्टली। एक एक पाइप एक्स और वाई में बढ़ा दिया और जेड की कैपेसिटी ट्वेंटी परसेंट, ये है वो ट्वेंटी परसेंट का इंक्रीज जो सिक्स बाय फाइव से मल्टीप्लाई किया हूं, ठीक। तब आ जाएगा आंसर इसमें। डब्ल्यू डब्ल्यू तो कैंसिल हो जा रहा है, क्या बन रहा है, N into eleven by hundred plus six by forty को क्या लिख सकता हूँ, अच्छा अभी ऐसे ही लिख देते हैं, माइनस ये तो वन से चला जाएगा, ये गया ट्वेंटी से, ठीक है, तो माइनस सिक्स बाय हंड्रेड, यही आ रहा है क्या, देखना तो एट वन गया ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव से हंड्रेड, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, N into eleven by hundred minus six by hundred plus six by forty, this is equal to one. तो ये यहाँ से जब कैंसिल हुआ, ठीक, ये जब कैंसिल हुआ तो कितना हो जाएगा, फाइव बाय हंड्रेड मतलब वन बाय ट्वेंटी, तो N into one by twenty plus six by forty को क्या लिख सकते हैं, three by twenty is equal to one. तो ये क्या हो जाएगा आपका फोर बाय ट्वेंटी, तो N is equals to twenty by four, मतलब पाँच मिनट लगेंगे इसको फिल होने में। नोट कर लो या रुक जाओ, नोट बाद में करना। पाँच मिनट लगेंगे फिल होने में। कितने बजे से स्टार्ट कर रहा हूँ, टू फिफ्टी एट पी एम पे, मतलब टू फिफ्टी एट पी एम में पाँच मिनट अगर मैं ऐड कर दिया तो कितना हो जाएगा, तीन बज के तीन मिनट पे ये फिल हो जाएगा। है कोई option? Option number D, option number D, तीन बज के तीन मिनट पे ये फिल हो जाएगा। लिख लीजिए इसको, फिर एक दो चीज़ और बताऊंगा इसमें।
एक बार इसको नोट कर लो, अगर डाउट है तो पूछ लो, मैं फिर से एक्सप्लेन कर दूंगा। एक बार देख लीजिए, अगर डाउट है तो फिर से एक्सप्लेन कर दिया जाएगा, पूछ लेना। एन आएगा पाँच मिनट, समझ गए आशु जी ने कहा, गुड। डाउट किसको है? रक्षिता जी को डाउट है, नो डाउट सर, ठीक है। समझ में आया क्वेश्चन करना क्या था इसमें? इसमें परसेंटेज का कंसेप्ट पहले लिख लो, फिर बताता हूँ, कुछ चीजें बताऊंगा फिर एंड करेंगे। कौन से पार्ट में डाउट है रक्षिता? इस वाले पार्ट में? अगेन सर, ठीक है, एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ, एक बार लिख लीजिए फिर एक्सप्लेन कर दूंगा। एक बार नोट कर लो, एटलीस्ट तुम्हारे पास रहे ये सॉल्यूशन। जैसे ही लिख लोगे मैसेज कर देना कि सर हो गया, तो मैं आपको एक बार और एक्सप्लेन कर दूंगा इस पार्ट को। हुआ नहीं लिखना अभी तक, कितना समय लगाते हो। देखिए चलिए एक बार और इस क्वेश्चन को समझते हैं। हाँ, क्या बोल रहा है, एक्स और वाई में एक एक पाइप ऐड कर दो। पहले दस पाइप थे, अब एक पाइप ऐड किया तो ग्यारह पाइप हो गया, ठीक। वाई में भी क्या किया, पांच पाइप थे, एक ऐड किया तो छह पाइप्स हो गए, ठीक। जेड में क्या बोल रहा है भाई, जेड में बोल रहा है कि पाइप तो आठ ही रहेंगे, पर हर एक पाइप का बीस परसेंट कैपेसिटी बढ़ा दीजिए, ठीक है, बीस परसेंट कैपेसिटी बढ़ा दीजिए। अब देखो क्या हो रहा है, मान लीजिए उसकी कैपेसिटी अगर Z थी तो किसी चीज का अगर बीस परसेंट कैपेसिटी बढ़ाना है मतलब Z into twenty by hundred add करना, मतलब Z one plus twenty by hundred. ये परसेंटेज पढ़ाया हूँ, अगर परसेंटेज में डाउट है तो प्लेलिस्ट में देख लेना, बहुत डिटेल में परसेंटेज पढ़े हैं। वन बाय फाइव मतलब कितना आता है, बीस परसेंट बढ़ाने का मतलब ये होता है कि सिक्स बाय फाइव से मल्टीप्लाई करना।
ठीक है, बीस परसेंट किसी भी चीज़ का बीस परसेंट बढ़ाने का मतलब ये होता है कि सिक्स बाय फाइव से आप उसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो अब देखो, मुझे पता था कि भाई Z की एक पाइप की कैपेसिटी कितनी है, minus W by one sixty. अब मैंने आपको बताया है ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज करना मतलब सिक्स बाय फाइव से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है, ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज करना मतलब सिक्स बाय फाइव से मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो ये अब हो गया मेरा, इसको मल्टीप्लाई करके ऐसे लिख देते हैं यहाँ पर, ठीक। एक जेड पाइप का एक मिनट में अब कितना वर्क कर रहा है, वो कर रहा है minus W by one sixty into six by five, ये आ गया मेरा अब, ठीक, minus W by one sixty into six by five, एक जेड पाइप का कंट्रीब्यूशन, ठीक। हाँ जी, डाउट क्या पूछा है निशा जी ने, ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज, हाँ क्वेश्चन में लिखा हुआ है तभी तो कर रहे हैं, ये है ना क्वेश्चन, ठीक। ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज किए जेड की कैपेसिटी को, तो अब क्या हुआ, मेरे को एक्स वाई और जेड तीनों का मिल गया वैल्यू। अब क्या कर रहा हूं देखो, total number of time assume कर लेते हैं एन। एक्स का एक पाइप डब्ल्यू बाई हंड्रेड काम करता था एक मिनट में, तो टोटल कितने पाइप है अब, ग्यारह पाइप, तो ये हो गया आपका एक्स का कंट्रीब्यूशन, ठीक। अच्छा, वाई वाला एक पाइप एक मिनट में डब्ल्यू बाई फोर्टी काम करता था, टोटल पाइप कितने हैं, छह, तो ये हो गया वाई का कंट्रीब्यूशन, ठीक। और ये जो माइनस साइन है एट इंटू this this thing, ये कितना है आपका जेड का कंट्रीब्यूशन, ठीक है। जेड का एक पाइप कितना कंट्रीब्यूट करता था, minus W by one sixty into six by five, बीस परसेंट बढ़ाने के बाद टोटल पाइप कितने थे, आठ। उसके बाद हो गया डब्ल्यू कैंसिल हो गया, ये इक्वेशन लिख दिया मैं, eleven by hundred, six by hundred minus six by hundred, six by forty minus six by hundred. Solve करेंगे, एन की वैल्यू आएगी पाँच मिनट। अब दो बज के फिफ्टी एट मिनट में पाँच मिनट जोड़ोगे तो तीन बज के तीन मिनट आ जाता है आंसर। देख लीजिए इसको, तीन बज के तीन मिनट आ जाएगा आपका आंसर। क्लियर हो गया? हम्म, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? आगे बढ़ेंगे, एक दो चीजें बतानी है मुझे, जल्दी से बताइए।
ठीक, तो इसी के जो बाकी पार्ट्स हैं वो भी सिंपल थे, और ये वाला जो पार्ट था हमारा, ये हमने, ये डेटा आपको अलग से लिख के रखना पड़ेगा। जैसे एग्जाम में देखो, एग्जाम में रीजनिंग और इंग्लिश, ठीक, जो आपके दो पार्ट हैं सिलेबस के, रीजनिंग और इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन, उसमें हमेशा, मतलब हमेशा नहीं, रीजनिंग में भी कई बार पैसेजेस वो पूछ लेता है, ठीक है, खासकर वो सर्कुलर अरेंजमेंट वाले क्वेश्चंस में। बट क्वांट में कभी पैसेज वाला क्वेश्चन नहीं पूछा है, तो मे बी इस टाइम वो कुछ इनोवेशन करने के लिए इस टाइप का कोई क्वेश्चन आपको दे दे कि ये पैसेज हो गया डेटा और इस पे बेस्ड चार पांच क्वेश्चन। कभी नहीं पूछा गया है क्वांट में पैसेज, कभी नहीं पूछा गया है। पर नो, रीजनिंग और इंग्लिश में पूछते हैं, इंग्लिश में तो खैर पैसेज ही पूछते हैं, और रीजनिंग में भी कई बार आते हैं पैसेज वाले क्वेश्चन। तो क्वांट में अगर वो इनोवेशन करने गया तो तुम्हें ये चीज़ें क्लियर होनी चाहिए, ठीक। तो हमने आज क्या क्या पढ़ लिया, ठीक है। तो एक और चीज़ ये आपको फिर से मैं आपको रिपीट कर रहा हूँ, जिन लोग 2023 टारगेट कर रहे हैं, ठीक है, this is program is only for you, S I P plus, ठीक। फीचर्स वगैरह जाके देखिएगा कहाँ पे, study I Q dot com पे, कहाँ पे जाके, study I Q dot com पे जाके। क्लासेस स्टार्ट हो गई हैं 19 दिसंबर से, बट अभी लेट नहीं हुआ है। जो लेक्चर्स मिस होंगे वो आपको रिकॉर्डेड फॉर्मेट में मिल जाएंगे, बट आप इसे लाइव अटेंड कीजिएगा, ठीक। और कोड याद रखना एटी लाइव। और क्या था इसमें, इसको एक बार देखिएगा ज़रूर, ये आपके ही फ़ायदे के लिए है दिस टॉपिक, मतलब ये जो कोर्स है, अगर 2023 टारगेट कर रहे हैं, क्योंकि इसका एक सेकेंड, ये सारे सवाल बना लिए, जितने टाइप के सवाल बनते थे pipes and Cistern के वो सारे मैंने कवर कर दिए हैं, ठीक। तो अब इसमें आपका मार्क्स लूज करके मत आना एग्जाम में, ठीक। ये था जो बोल रहा था मैं। इसके फीचर्स एक बार उस कोर्स के वेबसाइट पे जाकर चेक करना कि क्या ये सारी चीज़ें तुम खुद से मैनेज कर सकते हो, कर सकते हो वेल एंड गुड, बट अगर नहीं कर सकते हो तो प्री के साथ रिस्क मत लेना। पता है तुम्हें सिविल सर्विसेज के पेपर में सबसे टफ प्रीलिम्स ही है, ठीक है, सबसे टफ प्रीलिम्स ही है। कितने लोग फॉर्म भरते हैं? अराउंड 10 लाख लोग फॉर्म फिल करते हैं, ठीक है, जिसमें से देने कितने जाते होंगे, 5 6 7 लाख लोग पेपर अटेम्प्ट करते होंगे। 5 लाख किए थे 2021 में कोविड के टाइम में, कोविड के टाइम में 10 लाख लोग फॉर्म भरे थे और 5 लाख फॉर्म दिए थे। अभी कोविड का टाइम नहीं है तो थोड़ा ज़्यादा लोग देंगे, ठीक। तो इसमें से सेलेक्ट कितने हो रहे हैं पता है तुम्हें? बता सकते हो? लिख के बताओ। 10 लाख लोग फॉर्म भर रहे हैं प्री के लिए और सेलेक्ट कितने हो रहे हैं प्री में, बताइए थोड़ा।
अगर आइडिया है आप लोगों को तो, हम्म, अगर आइडिया है आप लोगों को तो कि कितने लोग सेलेक्ट हो रहे होंगे प्री में, हम्म, अराउंड टेन के उससे भी कम, दस हज़ार, नौ हज़ार, दस हज़ार के अराउंड सेलेक्ट होते हैं, डिपेंडिंग ऑन सीट, कितना सीट है आपका। तो समझ रहे हैं, दस लाख से दस हज़ार सेलेक्ट होना, इतने लोग लिखते हैं मेंस, और इससे इंटरव्यू में कितने सेलेक्ट होते हैं? मान लो कितने सीट हैं इस बार, अगर आठ सात सौ सीट हैं तो दो हज़ार लोग सेलेक्ट होंगे इंटरव्यू के लिए, ठीक है। पंद्रह हज़ार नहीं होते इमरान जी, बहुत ज़्यादा डेटा बता रहे हो आप, ठीक है। तो खुद सोचो, इस दस हज़ार में से दो हज़ार आना ज़्यादा आसान है कि इस दस लाख में से या पाँच छः लाख में से दस हज़ार के अंदर आना? सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट प्री है। एक ऑप्शन इधर उधर की है, पॉइंट मार्क्स की मारामारी होती है कट ऑफ निकालने के लिए। ऐसा नहीं है कि कट ऑफ अगर नाइन्टी जा रहा है तो लोग पचास साठ ला रहे होंगे, नहीं, अगर कट ऑफ नाइन्टी जा रहा है तो सीरियस एस्पिरेंट के मार्क्स कितने आते हैं? अगर कट ऑफ नाइन्टी है तो किसी का एटी एट, किसी का एटी नाइन पॉइंट समथिंग, किसी का एटी सेवन पॉइंट समथिंग, इस रेंज में रहते हैं। एक या दो क्वेश्चन से आप लूज करते हैं प्री को। जो दिया है प्री वो जानता है जो मैं बता रहा हूं आपको। ऐसा नहीं है कि नब्बे कट ऑफ है तो तुम्हारे बीस नंबर आ रहे होंगे, नहीं। अगर तुम एक सीरियस एस्पिरेंट हो तो तुम्हारे मार्क्स इसी रेंज में आएंगे। ये प्रॉब्लम कब होती थी? जीएस पेपर वन में। तीन साल से यूपीएससी वालों ने क्या किया, उन्होंने बेटा उन्होंने कहा कि चलो इसमें भी लाकर बताओ अब ये सिक्सटी सिक्स। उन्होंने क्या किया, उन्होंने बोला कि इसमें सिक्सटी सिक्स लाके दिखाओ। एक जमाना होता था जब ये आराम से क्लियर हो जाता था तीन चार साल पहले, बट अब क्या कर रहे हैं, अब ऐसा पेपर सेट हो रहा है कि इसमें भी लोगों के मार्क्स कितने आ रहे हैं, किसी के सिक्सटी फाइव, किसी के sixty three, sixty four, point marks से CSAT भी लूज कर रहे हैं, और एक दो केस नहीं है, ठीक है। पहले एक्सेप्शन होता था कि किसी का CSAT रुक गया, अब धीरे धीरे वो नॉर्म बनता जा रहा है, धीरे धीरे नॉर्म बनता जा रहा है कि ये मार्क्स भी नहीं आ रहे हैं, इसके लिए तो आपको संघर्ष करना ही करना है, और आपको संघर्ष करना पड़ रहा है इसके लिए भी। नो, आप इन द सेंस जो इंजीनियरिंग बैकग्राउंड के हैं उनका CSAT थोड़ा जो आपका एप्टीट्यूड होता है मैथ्स वाला पोर्शन वो स्ट्रांग होता था, बट नहीं, आप इंजीनियरिंग से हैं, आप किसी भी बैकग्राउंड से हैं, लोगों को संघर्ष करते देखा है मैंने इसमें CSAT में सिक्सटी सिक्स में।
तो ये प्रॉब्लम हो रही है, इसीलिए ये प्रोग्राम को डिजाइन किया गया था कि आपका जो सबसे टफेस्ट वाला पोर्शन है प्री, इसको आप क्लियर कर सकें इजीली विथ कॉन्फिडेंस। मैं क्या बोलता हूँ कि नॉलेज और कॉन्फिडेंस दोनों ज़रूरी है। क्यों? नॉलेज तो खैर चाहिए ही पेपर के लिए, कॉन्फिडेंस क्यों ज़रूरी है? क्योंकि जो ऑप्शंस आएंगे ना जीएस पेपर वन में, वो इतने क्लोज होते हैं और कंफ्यूजिंग होते हैं कि अगर आपको अपने पढ़ाई पर कॉन्फिडेंस नहीं है तो आप उसको टिक नहीं कर पाएंगे। आपको लगेगा यार ये भी तो सही हो सकता है, वो भी तो सही हो सकता है। उस समय अपनी नॉलेज पे ट्रस्ट करना होता है, ठीक है, कि अगर कोई मान लो मान लो चार स्टेटमेंट दे दिए, statement one, statement two, statement three, statement four आपको, ठीक है। अब इसमें आप ये देखोगे कि भाई ये स्टेटमेंट फोर तो मैं कभी सुना ही नहीं हूं। आपको मन में डाउट क्या आता है कि यार क्या पता ये भी सही होगा, मैं नहीं पढ़ाऊंगा। उस समय कॉन्फिडेंस काम आता है कि नहीं, अगर मैंने ये स्टेटमेंट के बारे में नहीं पढ़ा है तो ये गलत होगा। यही होता है कॉन्फिडेंस का खेल पेपर में। नहीं रहा तो आप कंफ्यूज हो जाओगे, इसको इंक्लूड करूं कि नहीं करूं ऑप्शन में, और ऐसे ऑप्शंस भरमार रहती है, समझ रहे हो। ये सब जीएस पेपर वन में होता है। मैं तुमको पूरा क्रोनोलॉजी बता चुका हूं, बाकी स्टूडेंट्स को जो रेगुलरली अटेंड करते हैं। हम्म, क्या रहता है क्रोनोलॉजी? पेपर के दिन सुबह पाँच बजे उठेंगे, पाँच बजे छः बजे, डिपेंडिंग ऑन सेंटर कितना दूर है, सुबह छः बजे उठ जाएंगे, ठीक है। उसके बाद से ट्रैवल करके पहुंचेंगे सेंटर पे साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह, जीएस पेपर वन पूरी तरह से एग्जॉस्ट कर देता है, ठीक है, पूरी तरह से आपको एग्जॉस्ट कर देता है ये जीएस पेपर वन, नाइन थर्टी से इलेवन थर्टी, ठीक है। एनवायरनमेंट सेक्शन, कल्चर सेक्शन, ऐसी ऐसी चीज़ें आती है जो कभी सुने भी नहीं होते हैं। और ये जो छः बजे सुबह उठे हो ना, इसके एक रात पहले एंग्जाइटी भी रहती है। जितना ज़्यादा पढ़ोगे उतनी एंग्जाइटी रहेगी, इसमें ये ह्यूमन टेंडेंसी है। एंग्जाइटी उसी को नहीं होती जो पढ़ता ही नहीं है कि छोड़ो अब अगले साल दूंगा पेपर, उनको नहीं होती एंग्जाइटी। पर अगर आप सीरियस एस्पिरेंट है तो एंग्जाइटी होगी, वो एक दिन पहले नहीं, वो एक हफ्ते पहले से होने लगती है, ठीक। तो छः बजे उठे, जीएस पेपर वन दिए, उसके बाद क्या हुआ, तीन घंटे का ब्रेक, ठीक है, तीन आवर का ब्रेक। ये तीन आवर का ब्रेक सुनने में बड़ा अच्छा लग रहा है, बट जिन्होंने पेपर दिया है वो जानते हैं कि ये तीन घंटे का ब्रेक मई के आखिरी वीक में ग्रेटर देन फोर्टी डिग्री सेल्सियस में आपको बिताना पड़ता है। या तो रोड पे बैठो या पार्क में बैठो, सेंटर वाले तो भगा देते हैं आपको।
जो सेंटर वाले रहते हैं बोलते हैं जाइए अब यहाँ से, तीन घंटे बाद आइएगा, चालीस डिग्री टेम्परेचर पे। खुद सोचो, सोए नहीं हो, ठीक है, ट्रैवलिंग किए हो, ये पेपर ने दिमाग खराब कर रखा है, उसके बाद चालीस डिग्री में आप टाइम तीन तीन घंटा, वो समय निकलता नहीं है तीन घंटा, पढ़ने का तो मन करता नहीं है। उसके बाद आप आते हो CSAT लिखने के लिए, कितनी परसेंट एनर्जी के साथ, तीस चालीस परसेंट एनर्जी आपकी बचती होगी इस पेपर को अटेम्प्ट। इसीलिए ये पेपर टफ होता जा रहा है। एक तो कंडीशन टफ रह रही है, ऊपर से पेपर भी उटपटांग बना रहे हैं, समझ रहे हैं। तो ये CSAT एक्चुअल में CSAT is not a problem, but जिस स्टेज में आप CSAT लिखते हो, इतना सारा प्रोसेस रिपीट करने के बाद आपकी एनर्जी बिल्कुल नहीं बचती, उसमें आपको ये पेपर अटेम्प्ट करना पड़ता है, और उसमें ये पेपर को भी टफ कर रहे हैं, इसीलिए ये भी नहीं आ रहा। ठीक है, ये कुछ नया नहीं बता रहा हूं मैं तुम्हें। अगर तुमने एक बार भी पेपर नहीं दिया तो तुम्हें लग रहा होगा कि अरे सर को बहुत नॉलेज है, कोई नॉलेज नहीं है। तुम एक प्री दे दो तुमको भी समझ में आ जाएगा पूरा कहानी। तुम एक प्री लिख के आ जाओ, तुमको समझ में आ जाएगा पूरा कहानी कि अच्छा ये है दिक्कत, ये समस्या। इसीलिए 66 ऐसे सो के उठ के नहीं बनाना CSAT का पेपर, ये पूरे प्रोसेस के बाद बनाना है। और ये राइट टाइम है CSAT की preparation की, क्योंकि जहां मार्च आ जाएगा आपको current affairs पढ़ना होगा, आपको इकोनॉमिक सर्वे पढ़ना होगा, बजट पढ़ना होगा, जीएस की चीजें रिवाइज करनी होगी खुद से। तो वही बोल रहा हूं मैं, अगर खुद से सब कुछ कर सकते हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट अगर नहीं कर सकते हैं, ठीक है, फीस बहुत ज़्यादा नहीं है सिक्स थाउजेंड अगर आप कंपेयर करेंगे तो। कोड एटी लाइव, अभी मत ज्वाइन करो, एक बार जाकर देखो study I Q dot com पे, क्या ये सारी चीज़ें I will manage on my own, well and good. If नहीं मैनेज हो रहा है तब डिसाइड टू ज्वाइन, क्योंकि सेशन स्टार्ट हो चुका है उन्नीस दिसंबर से। ठीक, तो ये था आपका कुछ पेपर का। एक और चीज़ आपको बतानी थी मुझे, उसके बाद एंड करते हैं। एक और चीज़, ठीक, देखिए मुझसे कई लोगों ने मैसेज करके पूछा था कि सर CSAT पढ़ने की स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए, ठीक है, कैसे अप्रोच करें हर टाइप से। मतलब एक तो अभी कैसे अप्रोच करें प्रेजेंट टाइम में जब हमारे पास थोड़ा समय है, ठीक, एग्जाम के एक महीने पहले क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। स्ट्रेटेजी तीन टाइप से बनेगी ना, एक अभी की स्ट्रेटेजी preparation वाली, फिर एक मंथ जब बचा रहेगा तब की स्ट्रेटेजी, ये कौन सी स्ट्रेटेजी होगी, रिवीजन वाली स्ट्रेटेजी, और फिर एक होगा पेपर के दिन वाली स्ट्रेटेजी कि सर 28 मई या 29 मई जब भी तुम्हारा पेपर है उस दिन कैसे क्या स्ट्रेटेजी रखेंगे, ठीक है। तो ये तीनों स्ट्रेटेजी मुझसे पूछी गई है कि CSAT की क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, ठीक। तो देखो, मैंने अभी हाउ टू अप्रोच CSAT का सेशन आपका इसीलिए नहीं लिया था, क्यों? क्योंकि मैं चाहता था कि पहले हमें इस पूरे टॉपिक का एक आइडिया हो जाए, पहले हम पढ़ेंगे, ठीक, पढ़ने के बाद स्ट्रेटेजी बनाएंगे। हम लोग पढ़ने से पहले स्ट्रेटेजी नहीं बनाएंगे क्योंकि वो फिर गड़बड़ होता है, क्योंकि आपको टॉपिक का बारे में पता नहीं होता किस डेप्थ में पढ़ना है नहीं पढ़ना है। तो मैं जो आपको स्ट्रेटेजी बताऊंगा तीन पार्ट में, एक क्वांट की स्ट्रेटेजी अलग होगी, एक रीजनिंग की स्ट्रेटेजी अलग होगी और एक आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन की स्ट्रेटेजी अलग होगी। पर ये स्ट्रेटेजीज कब बताई जाएगी? जब आपका टॉपिक फिनिश हो जाएगा। जैसे क्वांट आपका हमारा लगभग खत्म हो चुका है, ये, ये सब हम खत्म कर चुके हैं यहाँ तक के, ठीक। ये कुछ टॉपिक्स हैं जो इंटरेस्टिंग है, permutation combination, probability, set theory, statistics, mensuration, ये सब पढ़ लेने के बाद मैं आपको क्वांट की स्ट्रेटेजी बताऊंगा कि कैसे आपको अप्रोच करना है, इनमें से किस किस का वेटेज ज़्यादा है और किस किस का वेटेज कम है, ठीक। और जो बेसिक्स होंगे आपके, जैसे क्वाड्रेटिक इक्वेशन वगैरह पूछ रहे थे तुम लोग, पावर्स एंड रूट में प्रॉब्लम है, फ्रैक्शन में प्रॉब्लम है, तो उसके सेपरेट सेशन लेकर छोटे-छोटे फिनिश कर देंगे उन टॉपिक्स को, ठीक। तो ये था पूरा आपका pipes and Cistern खत्म हो गया है। अब हम लोग मिलेंगे फ्राइडे को सेम टाइम 12 से 2, और कोई एक नया टॉपिक जो बचा हुआ है उसको लेकर आता हूँ मैं। संडे संडे तो पीवाईक्यू सॉल्व हो रहा है। चलिए फिर, और ये हाँ, इसकी पीपीटी डाउनलोड करनी होगी तो इस टेलीग्राम आईडी पे मिल जाती है। And if you want to connect with me, जितने भी यूट्यूब के सेशन हो रहे हैं सबके पीपीटी यहाँ पर अपलोड हो जाते हैं। तो चलिए फिर सेशन को एंड करते हैं, नेक्स्ट सेशन में मिलते हैं।